हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग जनवरी से दिसंबर 2019 तक के top 300 plus current affairs के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। आप इस वीडियो का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन है, हाल में दीक्षित जल विद्युत परियोजना की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो अभी हाल में दीक्षित जल विद्युत परियोजना की शुरुआत अरुणाचल प्रदेश राज्य में हुई है। दीक्षित जल विद्युत परियोजना की क्षमता कितनी है? 24 मेगावाट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर सावरकर हवाई अड्डे को अप्रवासन चेक पोस्ट घोषित किया गया है, यह कहाँ है? तो इसी वर्ष वीर सावरकर हवाई अड्डे को अप्रवासन चेक पोस्ट घोषित किया गया है, यह पोर्ट ब्लेयर में स्थित है, ठीक है। वीर सावरकर हवाई अड्डा कहाँ पे है? पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। अगला प्रश्न है, 2 जनवरी 2019 को कोच रमाकांत आचरेकर का निधन हुआ है, वे किस प्रसिद्ध खिलाड़ी के कोच थे? तो रमाकांत आचरेकर जो थे, जिनका जनवरी 2019 में निधन हो गया, वे प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर के कोच थे। अगला प्रश्न है, हाल में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ के प्रमुख के तौर पर चुनी गई अर्थशास्त्री क्रिस्टलिना जॉर्जिवा किस देश से संबंधित हैं? तो अर्थशास्त्री क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, जिन्हें अभी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के नए प्रमुख के तौर पर चुना गया है, ये बुल्गारिया देश से संबंधित हैं, यानी ये बुल्गारिया की निवासी हैं। क्रिस्टलिना जॉर्जिवा का कार्यकाल 1 अक्टूबर 2019 से शुरू हुआ है और ये अगले 5 वर्षों तक आईएमएफ के प्रमुख के पद पर बनी रहेंगी। बुल्गारिया देश की राजधानी कहाँ है? सोफिया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो इसका आंसर है एस ए बोबड़े। इनका पूरा नाम है शरद अरविंद बोबड़े। शरद अरविंद बोबड़े जो है, जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े भारत के सुप्रीम कोर्ट के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इन्होंने 18 नवंबर 2019 को मुख्य न्यायाधीश की शपथ ली। इन्होंने किनका स्थान लिया है? तो इन्होंने स्थान लिया है जस्ट, जस्टिस रंजन गोगोई का, ठीक है। जस्टिस गोगोई 17 नवंबर को रिटायर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? तो कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश राज्य ने किया है। इस योजना के तहत 3 लाख रुपए से कम वार्षिक आय वाले परिवारों को बेटी पैदा होने और शिक्षा के लिए सरकार आर्थिक मदद देगी। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में पंच तीर्थ स्थल को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया है, यह किस देश में है? तो पंच तीर्थ स्थल जो कि एक प्राचीन हिंदू धर्म स्थल है, यह पाकिस्तान में स्थित है, ठीक है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के पेशावर में स्थित है। इसे पंच तीर्थ स्थल को जनवरी 2019 में पाकिस्तान ने राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया है। अगला प्रश्न है, मोहन बागान एथलेटिक क्लब का आजीवन सदस्य किसे बनाया गया है? तो यह बनाया गया है अभिजीत बनर्जी को। आप इनका नाम जरूर याद रखिएगा अभिजीत बनर्जी का, क्योंकि इनसे लगातार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इन्हें इकोनॉमिक्स में, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2019 का, अभिजीत बनर्जी को, ठीक है। तो इनसे जुड़े कई सवाल हैं जो एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, विजया बैंक म्यूजियम का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो विजया बैंक म्यूजियम का उद्घाटन जो है बंगलुरु में किया गया है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य में मकर विलक्कू उत्सव मनाया जाता है? तो मकर विलक्कू उत्सव जो है यह मनाया जाता है केरल राज्य में। अगला प्रश्न है, अरुणिमा सिन्हा माउंट विंसन पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली महिला दिव्यांग बनी। माउंट विंसन किस महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है? तो देखिए माउंट विंसन जो है यह अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। और अरुणिमा सिन्हा जो है ये दुनिया की ऐसी पहली महिला दिव्यांग है जिन्होंने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर चढ़ाई की है। माउंट विंसन की ऊंचाई कितनी है? अड़तालीस सौ बानवे मीटर है, ठीक है, अड़तालीस सौ बानवे मीटर। अगला प्रश्न है, सत्ताईसवां विश्व पुस्तक मेला का आयोजन कहाँ किया गया? तो सत्ताईसवां विश्व पुस्तक मेला का आयोजन जनवरी 2019 में नई दिल्ली में किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, ten studies in Kashmir history and politics नामक पुस्तक का हाल ही में विमोचन किया गया, इसके लेखक कौन हैं? तो देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं काशीनाथ पंडित, ठीक है, यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी काशीनाथ पंडित। अगला प्रश्न है, हाल ही में Economics Times life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो Economic Times life time achievement award से अरुण जेटली को सम्मानित किया गया है, ठीक है, इन्हें यह पुरस्कार मरणोपरांत मिला है, ठीक है, मरणोपरांत इन्हें सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय RAILWAY स्टेशन को देश का पहला ईट राइट स्टेशन घोषित किया गया है? तो देखिए देश का पहला ईट राइट स्टेशन घोषित किया गया है मुंबई सेंट्रल RAILWAY स्टेशन को, ठीक है। मुंबई सेंट्रल RAILWAY स्टेशन का चयन खाद्य सुरक्षा एवं स्वच्छता के अनुपालन, स्वस्थ आहार की उपलब्धता, तैयारी, ढुलाई एवं रिटेल या सर्विंग पॉइंट पर खाद्य पदार्थों की बेहतर निगरानी, खाद्य अपशिष्ट के प्रबंधन, स्थानीय एवं सीजनल खाद्य पदार्थों को बढ़ावा देने और खाद्य सुरक्षा एवं स्वस्थ आहार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के आधार पर किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में भारत और चीन के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास हैंड इन हैंड का आयोजन कहाँ किया गया? तो अभी हाल ही में 7 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच भारत और चीन के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास हैंड इन हैंड का आयोजन मेघालय में किया गया, ठीक है, और यह आठवां अभ्यास था, संयुक्त अभ्यास था आठवां। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा मधु ऐप लॉन्च किया गया है? तो मधु ऐप लॉन्च किया गया है ओडिशा राज्य के द्वारा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने स्कूली छात्रों के लिए smart learning application Madhu app launch की है। इस ऐप के जरिए छात्र वीडियो तथा ट्यूटोरियल के माध्यम से पढ़ाई कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी एडीबी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अभी हाल में एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में मात्सुगु अस्कावा को चुना गया है, ठीक है, मात्सुगु अस्कावा को। ये अगले वर्ष 17 जनवरी 2020 को एडीबी के दसवें अध्यक्ष के तौर पर पदभार ग्रहण करेंगे। मात्सुगु अस्कावा ताकोहिको नाकावा का स्थान लेंगे। एडीबी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। एडीबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? फिलीपींस की राजधानी मनीला में स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से डेविड एटनबरो को सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, यूनेस्को द्वारा ब्राजील के किस शहर को वर्ष 2020 के लिए वास्तुकला की वैश्विक राजधानी घोषित किया है? तो यूनेस्को द्वारा वर्ष 2020 के लिए वास्तुकला की वैश्विक वैश्विक राजधानी रियो डी जेनेरियो शहर को घोषित किया गया है। 2016 का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल इसी शहर में खेला गया था, रियो डी जेनेरियो में ही। अगला प्रश्न है, पहली भारत मध्य एशिया वार्ता जो कि 12 से 13 जनवरी 2019 के बीच आयोजित हुई थी, यह कहाँ पर संपन्न हुई? तो पहली भारत मध्य एशिया वार्ता उज्बेकिस्तान में संपन्न हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जनवरी 2019 को देश में किन दो उच्च न्यायालयों की स्थापना हुई है? तो देखिए, 1 जनवरी 2019 को दो उच्च न्यायालयों, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय एवं तेलंगाना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई है। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। वर्तमान में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हो गए हैं? 25 उच्च न्यायालय हो गए हैं। 25वां उच्च न्यायालय कौन सा है? तो वह है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं ओम बिरला, ठीक है, वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला। और ओम बिरला, इनका निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है, कहाँ से ये चुनाव जीते हैं? तो ये चुनाव जीते हैं कोटा से, ठीक है, कोटा राजस्थान से। अगला प्रश्न है, वर्तमान में कुल कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान में कुल 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। पहले कितने थे? पहले 29 राज्य थे और 7 केंद्र शासित प्रदेश थे। लेकिन इसी वर्ष जम्मू कश्मीर को राज्य की श्रेणी से हटाकर इसे दो भागों में कर जम्मू कश्मीर और लद्दाख को अलग करके केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। तो इस तरह वर्तमान में कुल 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं। अगला प्रश्न है, भारत के दो नए केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? तो भारत के दो नए केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख हैं, ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हैं, दो नए केंद्र शासित प्रदेश बने हैं। यानी इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त ये और भी दोनों, ठीक है। जम्मू कश्मीर की राजधानी कहाँ है? श्रीनगर है। और लद्दाख की राजधानी कहाँ होगी? लेह में होगी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 26, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कितने जिले हैं? तो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जो है कुल 22 जिले हैं। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान के कब्जे वाले मुजफ्फराबाद और मीरपुर को किस केंद्र शासित प्रदेश की सीमा में रखा गया है? तो इसका आंसर है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने जिले हैं? तो केंद्र शासित प्रदेश प्रदेश लद्दाख में दो जिले हैं, एक है लेह और दूसरा है कारगिल। लेह जो है यह भारत का सबसे बड़ा जिला है, तो आप इसे ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान के कब्जे में मौजूद गिलगित, गिलगित वजारत और चिल्हास जिलों को किस जिले में शामिल कर दिया गया है? तो इन सभी जिलों को लेह जिले में शामिल कर दिया गया है। ठीक है, वैसे तो ये सभी जिले अभी पाकिस्तान के कब्जे में हैं, सिर्फ मैप में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, देश का ऑफिशियल मैप कौन जारी करता है? तो देश का official map survey general of India जारी करता है। कौन जारी करता है? सर्वे जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, सर्वे जनरल ऑफ इंडिया जारी करता है देश का ऑफिशियल मैप। अगला प्रश्न है, वर्तमान में कितने ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनमें विधानसभा है? तो देखिए वर्तमान में भी कुल केंद्र शासित प्रदेश कितने हो गए हैं? नौ हैं। ठीक है, तो नौ में से आ, ऐसे तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनमें विधानसभा है। ये तीन कौन कौन है? दिल्ली है, पुदुचेरी है और जम्मू कश्मीर है। इन तीनों में विधानसभा है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है? तो देखिए वर्तमान में छह राज्यों में विधान परिषद है। यह छह राज्य कौन कौन है? आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश। पहले सात राज्यों में विधान परिषद था जिसमें जम्मू कश्मीर भी शामिल था, लेकिन अब इसे विभाजित कर यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। तो इस तरह अब कुल छह राज्यों में ही विधान परिषद है। अगला प्रश्न है, क्षेत्र क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख है। ठीक है, और सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से? लक्षद्वीप है। अगर और अगर हम बात करें जनसंख्या की दृष्टि से, तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है और सबसे छोटा है लक्षद्वीप। यानी लक्षद्वीप जो है क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों के हिसाब से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। अगला प्रश्न है, संघ शासित प्रदेश लद्दाख के पहले उपराज्यपाल कौन है? तो लद्दाख के पहले उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन है? तो जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। अगला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर के आखिरी राज्यपाल का नाम बताएं। तो जम्मू जम्मू कश्मीर के आखिरी राज्यपाल जो हैं वह थे सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में देश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो वह है लेह। ठीक है, वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? लेह है, लद्दाख का जिला है यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में कब आए? तो ये दोनों अस्तित्व में आए 31 अक्टूबर 2019 को, क्योंकि 31 अक्टूबर को ही सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था। इसी वजह से केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख का आधिकारिक अस्तित्व जो है 31 अक्टूबर 2019 को रखा गया। भारत में 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन को एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, यूनिटी डे कब मनाया जाता है? एकता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सुप्रसिद्ध अभिनेता और निर्देशक कादर खान का 31 दिसंबर 2018 को निधन हो गया, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो कादर खान का जन्म अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में हुआ था और इनकी मृत्यु कहाँ हो गई? तो इनकी मृत्यु हुई है टोरंटो, कनाडा में, ठीक है, 31 दिसंबर 2018 को। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में RAILWAY बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने? तो देखिए जनवरी 2019 में RAILWAY बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं विनोद कुमार यादव, ठीक है, विनोद कुमार यादव है अभी वर्तमान RAILWAY बोर्ड के चेयरमैन। अगला प्रश्न है, किसने छात्रों के साथ संवाद नामक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया है इसरो ने, ठीक है, छात्रों के साथ संवाद नामक नया प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया है? इसरो ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश यूनेस्को से अलग हो गया? तो यूनेस्को से अमेरिका और इजराइल ये दोनों ही अलग हो गए हैं, यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों, ठीक है। अगला प्रश्न है, 1 अप्रैल 2019 से विजया बैंक और देना बैंक को किस बैंक में विलय कर दिया गया है? तो विजया बैंक और देना बैंक को बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, 1 जनवरी 2019 से किस देश ने ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है? तो ओपेक जो है पेट्रोलियम निर्यात करने वाले देशों का एक संगठन है जिसमें वर्तमान में कुल 14 सदस्य देश हैं। 1 जनवरी 2019 से कतर जो है इसने ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है। अगला प्रश्न है, 3 जनवरी 2019 को भारतीय विज्ञान कांग्रेस के 106वें संस्करण का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो इसका उद्घाटन किया गया था पंजाब में, ठीक है, पंजाब के जालंधर में किया गया था, पंजाब के जालंधर में किया गया था। और इसका उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। और भारतीय महिला विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किसने किया था? स्मृति ईरानी ने किया था। यह भी यहीं पे हुआ था, पंजाब के जालंधर में ही। भारतीय महिला विज्ञान कांग्रेस जो है यह भी भारतीय विज्ञान कांग्रेस का ही हिस्सा था। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? तो यह मनाया गया है 4 जनवरी को। विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को लुई ब्रेल की याद में मनाया जाता है। लुई ब्रेल फ्रांस के एक व्यक्ति थे जिन्होंने नेत्रहीनों के लिए ब्रेल लिपि का निर्माण किया था। तो इस बार संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहली बार 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में 24 घंटे से अधिक रहने के लिए बाहरी लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी होगा? तो इसका आंसर है मेघालय। मेघालय में 24 घंटे से अधिक रहने के लिए बाहरी लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में कार्यालय खोलने वाला पहला बैंक कौन, कौन सा बना है?
तो वह बना है SBI, State Bank of India. ठीक है, एसबीआई ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में कार्यालय खोलने वाला पहला बैंक बन गया है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार के नागरिक केंद्र ऑनलाइन मंच माई जीओवी इंडिया के सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो माई जीओवी इंडिया के सीईओ नियुक्त किया गया है अभिषेक सिंह को। ठीक है, वर्तमान आ, आ, कौन है माई जीओवी इंडिया के सीईओ? अभिषेक सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य सरकार ने गृह निर्माण के लिए ऋण सब्सिडी योजना अपोनर अपोन घर योजना लॉन्च की है? तो गृह निर्माण के लिए ऋण सब्सिडी योजना जिसका नाम है अपोनर अपोन घर, इस योजना को लॉन्च की है असम राज्य ने। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में 50 किलोवाट के गांधी सोलर पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो गांधी सोलर पार्क का उद्घाटन संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय में किया गया है। इसका उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। अगला प्रश्न है, किस देश ने अमेरिका के बाद मदर ऑफ ऑल बम्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका आंसर है चीन। चीन ने अमेरिका के बाद मदर ऑफ ऑल बम्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। मदर ऑफ ऑल बम्स जो है एक गैर परमाणु बम है, यानी यह एक एंटी न्यूक्लियर बम है। यह जो है परमाणु बम के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा घातक बम है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव का आयोजन किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2019 का आयोजन जो कि जनवरी में किया गया था, यह गुजरात में किया गया था। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2019 का आयोजन गुजरात में किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना द्वारा पोर्ट ब्लेयर में स्थापित किए गए नए एयरबेस का क्या नाम है? तो उसका नाम है आईएनएस कोहासा। ठीक है, भारतीय नौसेना द्वारा पोर्ट ब्लेयर में स्थापित किए गए नए एयरबेस का नाम क्या है? आईएनएस कोहासा नाम है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 55, चिकित्सा के क्षेत्र में वर्ष 2019 के लिए नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो चिकित्सा के क्षेत्र में वर्ष 2019 के लिए नोबेल पुरस्कार William G Kaelin, Peter J Ratcliffe और ग्रेग एल सेमेंजा, इन तीनों को मिला है। ठीक है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। इन तीनों को यह पुरस्कार कोशिका पर किए गए खोज कार्यों के लिए मिला है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 का नोबेल पुरस्कार इनमें से किस भारतीय को मिला है? देखिए, नोबेल पुरस्कार जो है छह क्षेत्रों में दिया जाता है। कौन कौन से क्षेत्र में? शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन विज्ञान, चिकित्सा और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। इस बार नोबेल पुरस्कार एक भारतीय मूल के व्यक्ति को भी मिला है, जिनका नाम है अभिजीत बनर्जी। अभिजीत बनर्जी को यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया है? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया गया है। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2019 के लिए भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी, उनकी पत्नी और माइकल क्रेमर को चुना गया है। ठीक है, यानी तीन लोगों को चुना गया है, अभिजीत बनर्जी को, उनकी पत्नी को और माइकल क्रेमर को चुना गया है। इनमें से अभिजीत बनर्जी की पत्नी कौन है? तो अभिजीत बनर्जी की पत्नी है एस्थर डुफ्लो। ठीक है, देखिए, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी इस बार तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है। अभिजीत बनर्जी को, जो कि भारतीय मूल के हैं, इनकी पत्नी एस्थर डुफ्लो को और माइकल क्रेमर को, इन तीनों को दिया गया है नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। इन तीनों को यह पुरस्कार वैश्विक गरीबी खत्म करने के प्रयोग के शोध के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में वर्ष 2019 के लिए नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो भौतिकी के क्षेत्र में भी वर्ष 2019 के लिए नोबेल पुरस्कार तीन लोगों को दिया गया है, जेम्स पीबल्स को, मिशेल मेयर को और डिडियर क्विलेज को। यानी इसका आंसर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। जेम्स पीबल्स को जो है यह पुरस्कार भौतिक विज्ञान में सैद्धांतिक खोज के लिए दिया गया है, जबकि मिशेल मेयर और डिडियर क्विलेज को fifty one peg C, fifty one peg C नामक बाह्य ग्रह की खोज के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में वर्ष 2019 का प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो देखिए, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में भी यह पुरस्कार तीन लोगों को मिला है, जॉन बी गुडेनफ को, एम स्टेनली विटिंघम को और अकीरा योशिनो को। ठीक है, आ, इन तीनों को मिला है यह पुरस्कार। इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। इन तीनों को यह पुरस्कार लिथियम आयन बैटरी के विकास के लिए मिला है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए 2019 का और 2018 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार एक साथ मिला है। 2019 का नोबेल पुरस्कार जो है साहित्य के लिए यह मिला है पीटर हैंडके को, ठीक है। और पीटर हैंडके जो हैं ये ऑस्ट्रियाई लेखक हैं, ऑस्ट्रिया के हैं। और 2018 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? ओल्गा टोकार्जुक को मिला है। 2019 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार पीटर हैंडके को, ये ऑस्ट्रिया के हैं। और 2018 का साहित्य के लिए नोबेल नोबेल पुरस्कार मिला है ओल्गा टोकार्जुक को, और ये कहाँ की हैं? ये पोलैंड की हैं। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो वर्ष 2019 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है अबी अहमद को। अबी अहमद जो है ये अफ्रीकी देश इथियोपिया के प्रधानमंत्री हैं। इन्हें यह पुरस्कार उनके देश के चिर शत्रु इरिट्रिया के साथ संघर्ष सुलझाने के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न है, दो से अधिक बच्चे वालों को वर्ष 2021 से सरकारी नौकरी नहीं देने का फैसला किस राज्य सरकार ने किया है? तो दो हज़ार इक्कीस से दो से अधिक बच्चे वालों को सरकारी नौकरी नहीं देने का फैसला असम राज्य ने किया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में किस राज्य सरकार ने जल साथी कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो जल साथी कार्यक्रम का शुभारंभ अभी दिसंबर में ओडिशा राज्य ने किया है। जल साथी कार्यक्रम ओडिशा के सभी घरों में स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए इसे लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में कौन सा देश आईसीसी का 105वां सदस्य बन गया है? तो आईसीसी का 105वां सदस्य अभी बना है जनवरी में, आ, अमेरिका बना है। ठीक है, अमेरिका। अगला प्रश्न है, किस देश की नौसेना मार्च में मिलन 2020 नामक बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास आयोजित करेगी? तो इसका आंसर है भारत। अगले वर्ष मार्च 2020 में भारतीय नौसेना मिलन 2020 नामक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास का आयोजन करेगी, ठीक है। और यह आयोजन आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में करेगी। कौन करेगी? भारत करेगी, ठीक है। मिलन 2020 नामक बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास भारत आयोजित करेगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में 2019 का अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर का ताज किसे पहनाया गया है? तो 2019 का अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर का ताज जो है यह पहनाया गया है एलिस पेरी को। एलिस पेरी कहाँ की हैं? ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2019 में कौन सा देश चंद्रमा की दूसरी ओर यान चांग ए फोर को उतारने वाला दुनिया का पहला देश बना है? तो चंद्रमा के दूसरे हिस्से में यान उतारने वाला पहला देश बना है चीन, ठीक है, चीन बना है। अंतरिक्ष यान जिसका नाम है चांग ए फोर, तो चांग ए फोर जो है यह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव एटकेन बेसिन पर उतरा था। अब तक चंद्रमा पर पृथ्वी की ओर पृथ्वी की ओर वाले हिस्से पर ही मिशन होते रहे हैं। ऐसा पहली बार है जब कोई अंतरिक्ष यान चंद्रमा के सुदूर हिस्से पर उतरा है, जो अब तक अछूता रहा है। अगला प्रश्न है, छिहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो छिहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रामी मलिक को मिला है, जबकि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड ग्लेन क्लोज को दिया गया है, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रामी मलिक को और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड ग्लेन क्लोज को दिया गया है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में क्रिकेटर एलबी मोर्कल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, वह किस देश से संबंधित है? तो एलबी मोर्कल जो है, जिन्होंने जनवरी 2019 में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, ये दक्षिण अफ्रीका देश से संबंधित हैं, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया, इसकी शुरुआत कब हुई थी? देखिए, विश्व हिंदी दिवस जो कि प्रत्येक वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है, इसकी शुरुआत वर्ष 2006 में हुई थी। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व हिंदी दिवस जो है 10 जनवरी को मनाया जाता है और हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है फोर्टीन सितंबर को, 14 सितंबर को मनाया जाता है। तो आप इन दोनों को याद रखिएगा, ठीक है। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को, और अगर पूछा जाए हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो यह 14 सितंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब किसने जीता? तो आ, मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीता है जोली बिनी तुंजू ने, ठीक है। ये कहाँ की है? ये दक्षिण अफ्रीका की है। और मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता था? कैटरियोना ग्रे ने जीता था, ये फिलीपींस की हैं। अगला प्रश्न है, मिस अर्थ 2019 का खिताब किसने जीता है? तो मिस अर्थ 2019 का खिताब नेलिस पिमेंटल ने जीते जीती है। और ये कहाँ की है? नेलिस पिमेंटल, तो ये जो है ये पुर्तो रिको देश की है, ठीक है, पुर्तो रिको की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस इंटरनेशनल 2019 का खिताब किसे दिया गया? तो मिस इंटरनेशनल 2019 का खिताब सिरे थोर्न सिरेथोर्न लेरम वाट को दिया गया है। और ये किस देश की है? थाईलैंड की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, मिस वर्ल्ड 2019 की विजेता कौन है? तो मिस वर्ल्ड 2019 की विजेता है टोनी एनसी, ठीक है। टोनी एनसी जो है ये भारतीय मूल की जमैका की निवासी है। कहाँ की है? जमैका की है। और आ, मिस वर्ल्ड 2019 किसने जीता है? टोनी एनसी ने जीता है, ये जमैका की है। अगला प्रश्न है, मिस एशिया पैसिफिक इंटरनेशनल 2019 किसे चुना गया? तो मिस एशिया पैसिफिक इंटरनेशनल 2019 चायन हुइसमैन को चुना गया है। ये कहाँ की हैं? स्पेन की हैं। अगला प्रश्न है, फेमिना मिस इंडिया 2019 कौन चुनी गई है? तो फेमिना मिस इंडिया 2019 चुनी गई है सुमन राव, ठीक है। ये कहाँ की है? राजस्थान की हैं। मिस एशिया 2019 का खिताब भी सुमन राव ने ही जीती हैं, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, फेमिना मिस ग्रैंड इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता? तो फेमिना मिस ग्रैंड इंडिया का खिताब शिवानी जाधव ने जीता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा सीटें किस पार्टी ने जीती है? देखिए महाराष्ट्र विधानसभा में कुल दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, ठीक है, दो सौ अट्ठासी सीटें, जिसमें अभी हाल ही के चुनाव में बीजेपी ने सबसे ज़्यादा सीटें जीती है। टोटल जो है बीजेपी ने 105 सीटें जीती है, 105 सीटें। शिवसेना छप्पन सीटें, एनसीपी यानी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी चौवन सीटें, ठीक है, और कांग्रेस पार्टी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी चौवालीस सीटें जीती है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत महाराष्ट्र में 12 से तेईस नवंबर तक राष्ट्रपति शासन लागू रखा गया? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 356 के तहत। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री ने किस कानून या नियम के तहत बिना कैबिनेट की मंजूरी के राष्ट्रपति से महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन हटाने की सिफारिश की? देखिए अभी नवंबर में 12 से 13 नवंबर तक महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। प्रधानमंत्री मोदी ने government of India transaction of business rules 1961 के तहत जो है बिना कैबिनेट की मंजूरी के राष्ट्रपति से महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन हटाने की सिफारिश की थी। और देखिए भारतीय इतिहास में ऐसा दूसरी बार था जब इस रूल्स के तहत प्रधानमंत्री बिना कैबिनेट की मंजूरी के यानी बिना कैबिनेट की मीटिंग किए हुए राष्ट्रपति से राष्ट्रपति शासन हटाने की सिफारिश की थी। पहली बार ऐसा इंदिरा गांधी ने किया था इन इमरजेंसी लागू करने के वक्त। अगला प्रश्न है, मिस टीन इंटरनेशनल 2019 कौन बनी? तो मिस टीन इंटरनेशनल 2019 बनी है आयुषी ढोलकिया, ठीक है। ये कहाँ की हैं? ये वडोदरा की हैं, गुजरात की हैं। अगला प्रश्न है, मार्च 2019 में सरकार द्वारा भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश के किस संस्करण का विमोचन किया गया? तो यह इसका दूसरा संस्करण था। अगला प्रश्न है, हाल ही में इसरो ने सी एन ई एस के साथ एक समुद्री निगरानी प्रणाली स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। सी एन ई एस किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी है? तो सी एन ई एस जो है यह फ्रांस की स्पेस एजेंसी है। भारत की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम क्या है? तो इसका नाम है इसरो, ठीक है, और अमेरिका का है नासा। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनवरी 2019 में मंडल बांध परियोजना की नींव किस नदी पर बनाने के लिए रखी थी? तो यह रखी थी उत्तरी कोयल नदी पर। मंडल बांध किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है झारखंड में, झारखंड के पलामू और गढ़वा जिले में स्थित है मंडल बांध, ठीक है। और यह किस नदी पर बन रही है? तो यह बनी है उत्तरी कोयल नदी पर। अगला प्रश्न है, 13 से 14 नवंबर 2019 के बीच ग्यारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2019 जो इसका ग्यारहवां संस्करण था, 13 से 14 नवंबर के बीच ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया में संपन्न हुआ है। इसका मुख्य थीम क्या था? तो इसका मुख्य थीम था BRICS economic growth and innovative future, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 86, गृह मंत्रालय ने किस राज्य के विधायक रमेश चेन्ना मनेनी की नागरिकता रद्द कर दी है? तो इसका आंसर है तेलंगाना। आ, ये वे जो थे आ, रमेश चेन्ना रमेश चेन्ना मनेनी, आ, ये टीआरएस पार्टी के विधायक थे। उनकी नागरिकता क्यों रद्द कर दी गई? क्योंकि उन्होंने जब भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन किया था तो उस टाइम उन्होंने कुछ तथ्य छिपा ली थी, इस वजह से उनकी नागरिकता रद्द कर दी गई है। अगला प्रश्न है, यूनेस्को ने 2019 के उत्सव को रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में इसके कितने साल पूरा होने का जश्न मनाया है? तो ये जश्न मनाया है 150 साल पूरा होने का, ठीक है, 150 साल पूरा होने का मनाया जश्न। आवर्त सारणी को सबसे पहले किसने बनाया था? तो आवर्त सारणी को सबसे पहले मेंडलीफ ने बनाया था। कब बनाया था? अठारह सौ उनहत्तर में बनाया था, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 87, 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जापान की राजधानी टोक्यो में आयोजित किए जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में प्रकाशित पुस्तक ए गैलरी ऑफ रास्कल्स के लेखक कौन है? तो अ गैलरी ऑफ रास्कल्स पुस्तक के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 90, जुलाई 2019 में अंतरिक्ष यान चंद्रयान 2 को किस भारतीय राज्य से प्रक्षेपित किया गया? तो चंद्रयान 2 को प्रक्षेपित किया गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। और सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? तो यह स्थित है श्री हरिकोटा में। और श्री हरिकोटा कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो अंतरिक्ष यान चंद्रयान 2 को कहाँ से प्रक्षेपित किया गया था? आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा से किया गया था। अगला प्रश्न है, जुलाई 2019 में चंद्रयान 2 को निम्नलिखित में से किस रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया था? तो चंद्रयान 2 को जो है यह प्रक्षेपित किया गया था G S L V mark M mark three M one rocket से प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है। आप इसे जरूर याद रखिएगा, चंद्रयान 2 को G S L V M K three M one rocket से प्रक्षेपित किया गया था। अगला प्रश्न है, किन दो केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी को मिलाकर एक करने के विधेयक को संसद ने मंजूरी दी है? तो इसका आंसर है दमन व दीव और दादर व नागर हवेली। ठीक है, दमन व दीव और दादर व नागर हवेली को मिलाकर एक करने के विधेयक को संसद ने मंजूरी दी है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में निम्नलिखित में से किसे भारत का ड्रग कंट्रोलर जनरल नियुक्त किया गया है? तो अभी अगस्त 2019 में भारत का ड्रग कंट्रोलर जनरल नियुक्त किया गया है डॉक्टर वीजी सोमानी को। ठीक है, डॉक्टर वीजी सोमानी को नियुक्त किया गया है और इन्हें अगले तीन वर्षों के लिए नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, फुटबॉल खिलाड़ी वेस्ले स्नेजीडर जिन्होंने अगस्त 2019 में संन्यास की घोषणा की, वह किस देश से संबंध है? तो वह जो है नीदरलैंड से संबंध है। ठीक है, वेस्ले स्नेजीडर ये फुटबॉल खिलाड़ी हैं, कहाँ के? नीदरलैंड के हैं। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में विश्व जैव ईंधन की संध्या पर निम्नलिखित में से किस राज्य ने जैव ईंधन नीति जारी की? तो वह जारी की थी राजस्थान ने। ठीक है, और राजस्थान जो है जैव ईंधन नीति जारी करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने किस राज्य ने मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत की है? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। ठीक है, मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत किसने की है? सॉरी, मध्य प्रदेश इसका आंसर है। ठीक है, मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत किसने की है? मध्य प्रदेश की सरकार ने की है, मध्य प्रदेश की सरकार। अगला प्रश्न है, किस राज्य में लॉ कमीशन ने जबरन धर्मांतरण रोकने के लिए सख्त कानून बनाने के लिए विधेयक का मसौदा तैयार किया है? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, भारत की पहली पानी के नीचे चलने वाली ट्रेन को कोलकाता में किस नदी में शुभारंभ करने की तैयारी है? तो इसका आंसर है हुगली नदी। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने 2019 के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार जीता? तो 2019 के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार जीता है रवीश कुमार ने। ठीक है, 2019 के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार किसे दिया गया है? रवीश कुमार को दिया गया है। तो ये एनडीटीवी के संपादक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतों के लिए किस राज्य सरकार ने हेल्पलाइन नंबर one four four zero zero जारी की है? ठीक है, नंबर है वन फोर फोर और डबल जीरो जारी की है। इस नंबर को किसने जारी की है? तो यह नंबर जारी किया है आंध्र प्रदेश राज्य ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2019 हाल ही में किस शहर में आयोजित किया गया?
तो पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2019 अभी हाल ही में इकतीस अक्टूबर से 4 नवंबर के बीच थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में आयोजित किया गया है। ठीक है, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। आसियान का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. ASEAN में कुल कितने सदस्य हैं, कुल कितने देश शामिल हैं? तो कुल इसमें 10 देश शामिल हैं। आसियान की स्थापना कब हुई थी? 1967 में हुई थी। आसियान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जकार्ता में स्थित है। जकार्ता किसकी राजधानी है? इंडोनेशिया की राजधानी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे हाल में उनतीसवां व्यास सम्मान 2019 प्रदान किया गया है? तो देखिए, उनतीसवां व्यास सम्मान 2019 प्रदान किया गया है प्रसिद्ध हिंदी लेखिका नासिरा शर्मा को। ठीक है, उनतीसवां व्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया है? नासिरवा नासिरा शर्मा को प्रदान किया गया है। इन्हें यह पुरस्कार वर्ष 2014 में प्रकाशित उनके उपन्यास कागज की नाव के लिए प्रदान किया गया है। अट्ठाईसवां व्यास सम्मान किसे दिया गया था 2018 के लिए? तो यह दिया गया था हिंदी के प्रसिद्ध लेखा लेखक लीलाधर जगुड़ी को। ठीक है, व्यास सम्मान की स्थापना कब हुई थी? 1991 में हुई थी। यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है और यह इस पुरस्कार को के के बिड़ला फाउंडेशन देती है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 में भारत और जापान की वायुसेना के बीच हवाई युद्धाभ्यास सिन्यू मैत्री का आयोजन कहाँ किया गया? तो देखिए, सिन्यू मैत्री जो कि भारत और जापान की वायुसेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास था, इसका आयोजन बंगाल में किया गया था। ठीक है, पश्चिम बंगाल में किया गया था। अगला प्रश्न है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 में भारत कौन से स्थान पर है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 में भारत जो है 102वें स्थान पर है, पाकिस्तान चौरानवें स्थान पर है और पहले स्थान पर कौन है? बेलारूस है। अगला प्रश्न है, बुकर पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो बुकर पुरस्कार 2019 से आ, आ, मार्गरेट एटवुड और बर्नार्डिस एवारिस्तो, इन दोनों को संयुक्त रूप से सम्मानित किया गया है। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, उपर्युक्त दोनों। मार्गरेट एटवुड जो है इनको यह पुरस्कार उनके उपन्यास द टेस्टामेंट के लिए दिया गया है तथा बर्नार्डिन एवारिस्तो को यह पुरस्कार गर्ल विमेन अदर उपन्यास के लिए दिया गया है। ठीक है, गर्ल विमेन अदर उपन्यास के लिए दिया गया है। मार्गरेट एटवुड ये जो है ये कनाडा की लेखिका है, जबकि बर्नार्डिन एवारिस्तो जो है ये ब्रिटेन की है, ब्रिटेन की लेखिका है। बर्नार्डिन एवारिस्तो जो है बुकर प्राइज जीतने वाली पहली अश्वेत महिला बन गई हैं। तो आप इसे ध्यान में रखिएगा, बुकर प्राइज जीतने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो वह बनी है बर्नार्डिन एवारिस्तो। ठीक है, ये कहाँ की है? ब्रिटेन की है। अगला प्रश्न है, प्रतिष्ठित मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए वर्ष 2019 के लिए मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार से जोखा अल्हारती को सम्मानित किया गया है। जोखा अल्हारती कहाँ की हैं? ये ओमान की लेखिका है। इन्हें यह पुरस्कार उनके उपन्यास सेलेस्टियल बॉडीज के लिए दिया गया है, सेलेस्टियल बॉडीज के लिए। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल में पहली बार महिलाओं को सेना में शामिल होने की अनुमति दी है? तो इसका आंसर है सऊदी अरब। अगला प्रश्न है, भारतीय गणतंत्र दिवस 2020 के मुख्य अतिथि कौन होंगे? देखिए 26 जनवरी 2020 को भारत में इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा। इसके मुख्य अतिथि जेयर बोल्सोनारो होंगे, ठीक है। जेयर बोल्सोनारो मुख्य अतिथि होंगे गणतंत्र दिवस के 2020 के। और ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? जेयर बोल्सोनारो ये ब्राजील के राष्ट्रपति हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 109, हाल ही में turbulence and triumph the Modi years नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो इस पुस्तक का विमोचन किया है हमारे वर्तमान उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने। देखिए इस पुस्तक को turbulence and triumph the Modi years, इस पुस्तक को जो है राहुल अग्रवाल और भारती एस प्रधान ने मिलकर लिखी है, ठीक है। यानी turbulence and triumph the Modi years के लेखक कौन है? राहुल अग्रवाल और भारती एस प्रधान है और इसका विमोचन किया है एम वेंकैया नायडू ने। अगला प्रश्न है, आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियन 2019 से एस्ले बार्टी को और राफेल नडाल को, इन दोनों को सम्मानित किया गया है। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों। और देखिए एस्ली बार्टी जो है ये कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की हैं, टेनिस खिलाड़ी हैं। और राफेल नडाल कहाँ के हैं? ये स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, छियासठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में निम्नलिखित में से किसे सर्वश्रेष्ठ हिंदी फीचर फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया है फिल्म अंधाधुन को, ठीक है। अंधाधुन फिल्म के डायरेक्टर कौन है? श्री राम राघवन है। अगला प्रश्न है, छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है? देखिए इस बार के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दो लोगों को दिया गया है, विक्की कौशल को और आयुष्मान खुराना को, ठीक है। इन दोनों को दिया दिया गया है। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये और बी दोनों। और देखिए विक्की कौशल को जो है यह पुरस्कार जो है दिया गया है फिल्म जो है उरी द सर्जिकल स्ट्राइक के लिए, और आयुष्मान खुराना को यह पुरस्कार दिया गया है फिल्म अंधाधुन के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका आंसर है आदित्य धर को, ठीक है। छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का अवार्ड आदित्य धर को दिया गया है। किस फिल्म के लिए? उरी द सर्जिकल स्ट्राइक के लिए। अगला प्रश्न है, छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है कीर्ति सुरेश को। किस फिल्म के लिए? महानती फिल्म के लिए दिया गया है। महानती जो है एक तेलुगु फिल्म है। अगला प्रश्न है, फोर्ब्स 2019 की the world's 100 most powerful women सूची के अनुसार सबसे शक्तिशाली महिला कौन है? तो देखिए, फोर्ब्स 2019 की the world 100 most powerful women सूची के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला है एंजेला मार्केल। ठीक है, एंजेला मार्केल जो है जर्मनी की चांसलर है। ये लगातार नौवीं बार विश्व की सबसे शक्तिशाली महिला के रूप में नामित की गई हैं। फोर्ब्स की इस 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन लिस्ट में हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को चौंतीसवां स्थान मिला है। रोशनी नादर मल्होत्रा को ये, ये भी भारतीय हैं, इन्हें चौवनवां स्थान मिला है। और एक और भारतीय है, एक और भारतीय महिला है, उनका नाम है किरण मजुमदार शॉ। ठीक है, इन्हें पैंसठवां स्थान मिला है। और इवांका ट्रंप को जो है बयालीसवां स्थान मिला है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2019 में पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल को किस राज्य का राजकीय उत्सव घोषित किया गया? तो इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल को जो है अरुणाचल प्रदेश का राजकीय उत्सव घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने और किसान की आय बढ़ाने के लिए प्राकृतिक खेती कौशल योजना की शुरुआत की है? तो प्राकृतिक खेती कौशल योजना की शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश की सरकार ने। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य अनुबंधी खेती यानी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर कानून बनाने वाला पहला राज्य बना है? तो इसका आंसर है तमिलनाडु। ठीक है, भारत का तमिलनाडु राज्य जो है यह अनुबंध खेती पर कानून बनाने वाला पहला राज्य बना बन गया है। अगला प्रश्न है, सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी की 550वीं जयंती पर किस देश ने सिक्के जारी किए हैं? तो यह जारी किया है हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान। अगला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 रद्द करने के बाद भी इसका कौन सा खंड लागू है? तो इसका आंसर है खंड एक। देखिए, अनुच्छेद 370 जो कि जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है, अगस्त 2019 में राष्ट्रपति ने अधिसूचना जारी कर इसके खंड दो और खंड तीन को खत्म कर दिया है। अनुच्छेद 370 के साथ साथ अनुच्छेद 35 ए को भी रद्द कर दिया है, लेकिन अनुच्छेद 370 जो है इसे पूरी तरह रद्द नहीं किया गया है, इसका खंड एक जो है अभी भी लागू है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने दूसरे कार्यकाल में पहली विदेश यात्रा किस देश में की? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने दूसरे कार्यकाल में कार्यकाल में शपथ के बाद पहली विदेश यात्रा मालदीव में की थी। ठीक है, 8 जून 2019 को मालदीव पहुंचे थे प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न है, भारत और जापान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन 2019 का आयोजन किस राज्य में हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है मिजोरम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर भारत का कौन सा राजनीतिक दल राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल करने वाला पहला दल बन गया है? तो इसका आंसर है नेशनल पीपल्स पार्टी। ठीक है, नेशनल पीपल्स पार्टी का प्रभाव जो है मुख्य रूप से मेघालय राज्य में है। नेशनल पीपल्स पार्टी की स्थापना किसने की थी? पी ए संगमा ने की थी। कब की थी? 2013 में की थी। और अब नेशनल पीपल्स पार्टी जो है यह राजनीतिक दल पूर्वोत्तर भारत का पहला राज्य बन गया है। राष्ट्र, राष्ट्र, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला राजनीतिक दल बन गया है नेशनल पीपल्स पार्टी। अगला प्रश्न है, स्मार्ट वॉच की कंपनी फिटबिट को किसने, किस कंपनी ने 2.1 अरब डॉलर में खरीद लिया है? तो फिटबिट जो है, जो कि स्मार्ट वॉच की एक अमेरिकन कंपनी है, इसे 2.1 अरब डॉलर में गूगल ने खरीद लिया है। अगला प्रश्न है, अयोध्या विवाद का फैसला सुनाने में शामिल जजों में न्यायाधीश रंजन गोगोई के अलावा चार जज और कौन थे? तो इसका आंसर है उपर्युक्त सभी। देखिए, अयोध्या विवाद का फैसला पांच जजों की बेंच ने सुनाया था। इसमें मुख्य जज के रूप में न्यायाधीश रंजन गोगोई ने, रंजन गोगोई थे। इनके अलावा चार जज और थे, न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े, न्यायाधीश अशोक भूषण और न्यायाधीश अब्दुल नाजिर। ठीक है, ये सभी शामिल थे। और देखिए, न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े, न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े जो है ये भारत के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। 18 नवंबर 2019 को इन्होंने शपथ ली है। ये सुप्रीम कोर्ट के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं, तो आप इनका नाम जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या के विवाद जमीन का मालिकाना हक किसे देने का फैसला किया है? तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट का अयोध्या के विवादास्पद जमीन का मालिकाना हक जो है यह भगवान रामचंद्र के बाल स्वरूप रामलला को देने का फैसला किया है। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या के कितने क्षेत्र के विवादास्पद जमीन का मालिकाना हक भगवान रामचंद्र के बाल स्वरूप रामलला को दिया है? तो यह दिया है 2.77 एकड़ जमीन। एक्चुअली में अयोध्या विवाद जो था यह 2.77 एकड़ जमीन पर ही था। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अयोध्या की विवादित 2.77 एकड़ जमीन पर मंदिर के लिए केंद्र सरकार को ट्रस्ट बनाने को कहा? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 142 के तहत। ठीक है, अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अयोध्या में मुस्लिमों को मस्जिद निर्माण के लिए 5 एकड़ जमीन देने के आदेश दिया? तो आ, आ, जो है आ, तो इस क्वेश्चन का आंसर है अनुच्छेद 42। ठीक है, इसका आंसर भी अनुच्छेद 142 ही है। अयोध्या विवाद के फैसले में मस्जिद बनाने के लिए कितनी जमीन दी गई है? 5 एकड़ जमीन दी गई है। ठीक है, और संविधान ने किस अनुच्छेद के तहत यह जमीन देने का आदेश दिया है? अनुच्छेद 142 के तहत दिया है। अगला प्रश्न है, अयोध्या विवाद में लगातार कितने दिन सुनवाई चली? तो अयोध्या विवाद में लगातार 40 दिन तक सुनवाई चली थी। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या के विवादास्पद जमीन का फैसला कितने पन्नों में दिया? तो इसका आंसर है 1045 पन्नों में, ठीक है, एक हज़ार एक हज़ार पैंतालीस पन्नों में दिया था। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या जमीन विवाद मामले में किन धार्मिक पुस्तकों के श्लोकों को गवाहों के रूप में शामिल किया है? तो इसका आंसर है ये और बी दोनों, ठीक है, वाल्मीकि रामायण और स्कंद पुराण, इन दोनों को शामिल किया था। अगला प्रश्न है, 30 सितंबर 2019 को भारतीय वायुसेना के 26वें प्रमुख का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो देखिए इसका आंसर है आर आर के एस भदौरिया, ठीक है, आर के एस भदौरिया, इनका पूरा नाम है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। आर के एस भदौरिया ही वर्तमान वायुसेना प्रमुख हैं। अगले थल सेना प्रमुख कौन होंगे? तो देखिए अगले थल सेना प्रमुख होंगे आ, मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है, मनोज मुकुंद नरवाने हैं। ये जो है बिपिन रावत का स्थान लेंगे। जनरल बिपिन रावत 31 दिसंबर को रिटायर हो जाएंगे, तो अगले थल सेना प्रमुख बनेंगे मनोज मुकुंद नरवाने। अगला प्रश्न है, 31 मई 2019 को भारतीय नौसेना के 24वें प्रमुख का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो इसका आंसर है एडमिरल करमवीर सिंह, ठीक है, वर्तमान नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल करमवीर सिंह हैं। अगला प्रश्न है, 12 अप्रैल 2019 को रूस के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कौन सा सर्वोच्च नागरिक सम्मान देने की घोषणा की है? तो इसका आंसर है ऑर्डर ऑफ, इसका आंसर है order of Saint Andrew the Apostle, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी पीढ़ी का मोबाइल सेवा 5G, यहाँ पे जी का मतलब है जनरेशन, तो पांचवी पीढ़ी का मोबाइल सेवा 5G शुरू करने वाला विश्व का प्रथम देश कौन बना? तो यह बना है दक्षिण कोरिया, ठीक है, विश्व का पहला देश बना है 5G launch करने वाला। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 में देश का सबसे स्वच्छ शहर किसे घोषित किया गया है? तो वर्ष 2019 का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर को घोषित किया गया है। इंदौर शहर किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश की राजधानी राजधानी भोपाल सबसे स्वच्छ राजधानी वर्ग में पहले स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है, फरवरी 2019 में घोषित भारतीय RAILWAY का 18वां जोन दक्षिण तट RAILWAY का मुख्यालय कहाँ है? आ, तो देखिए वर्तमान में भारत में अब कुल 18 RAILWAY जोन हो गए हैं, ठीक है, 18वां RAILWAY जोन बना है दक्षिण तट RAILWAY, ठीक है, दक्षिण तट RAILWAY, जिसका मुख्यालय कहाँ है? विशाखापट्टनम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2019 में जालंधर में हुए 106वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन में जय जय अनुसंधान का नारा किसने दिया था? तो देखिए जालंधर में हुआ था भारतीय विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन, एक सौ छठवें भारतीय विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन, जिसमें जय अनुसंधान का नारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने वाली ट्रेन, ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए ट्रेन 18 यह 2018 में बनी थी, इसलिए इसका नाम ट्रेन 18 रखा गया था। यह भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है, इसका नाम बदलकर वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है। ठीक है, Vande Bharat express. Next question है, क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the grand order of the king of Tomislav वर्ष 2019 में किसे दिया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है हमारे वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को। अगला प्रश्न है, वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो वन फैमिली वन जॉब योजना सिक्किम राज्य में शुरू की गई है। अगला प्रश्न है, लॉस एंजलिस से लेकर उत्तर प्रदेश के कथिकेरा तक लड़कियों की कहानी माहवारी पर बनी फिल्म पर बनी किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री फिल्म को इक्यानवें ऑस्कर पुरस्कारों 2019 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर है, यह पुरस्कार मिला है पीरियड एंड ऑफ सेंटेंस को मिला है। ठीक है, पीरियड एंड ऑफ सेंटेंस पुरस्कार को मिला है। इस पुरस्कार को इक्यानवें ऑस्कर पुरस्कार 2019 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है, ज्यामितिक विश्लेषण के क्षेत्र में योगदान के लिए गणित के क्षेत्र का एबेल पुरस्कार 2019 किस महिला को पहली बार दिया गया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है करेन उहलेनबेक को। ठीक है, ये एक अमेरिकी गणितज्ञ है। देखिए एबेल पुरस्कार जो है यह गणित के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। यह पुरस्कार नॉर्वे के सम्राट द्वारा प्रदान किया जाता है। इस बार वर्ष 2019 के लिए यह पुरस्कार करेन उहलेनबेक को प्रदान किया गया है। ये इस प्रतिष्ठित पुरस्कार को जीतने वाली पहली महिला गणितज्ञ बन गई हैं। अगला प्रश्न है, मार्च 2019 में देश के पहले लोकपाल कौन बने हैं? तो देश के पहले लोकपाल बने हैं पीसी घोष। ठीक है, इनका पूरा नाम है पिनाकी चंद्र घोष। वर्तमान लोकपाल यही है। ठीक है, कौन है? पीसी घोष है, पिनाकी चंद्र घोष है वर्तमान लोकपाल। अगला प्रश्न है, 29 नवंबर 2019 को किसे पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो देखिए पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 जो है मलयालम कवि अक्कित्तम अच्युतन नंबूथिरी को दिया जाएगा। ठीक है, पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया जाएगा? अक्कित्तम अच्युतन नंबूथिरी को दिया जाएगा। नासिरा शर्मा जो है इनको 2019 के लिए उनतीसवां व्यास सम्मान प्रदान किया गया है।
अगला प्रश्न है, पद्मश्री 2019 से सम्मानित कर्नाटक के वृक्ष माता के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो कर्नाटक के वृक्ष माता के नाम से प्रसिद्ध है सालू मर्दा थिमक्का। इन्हें 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सालू मर्दा थिमक्का कर्नाटक की रहने वाली हैं। ये पर्यावरणविद और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। इन्होंने अब तक बरगद के 400 पेड़ों समेत 8000 से ज़्यादा पेड़ लगाए हैं और यही वजह है कि इन्हें वृक्ष माता के नाम से जाना जाता है। वृक्ष माता की उपाधि इन्हें मिली है। अगला प्रश्न है, मेक इन इंडिया के तहत वंदे भारत एक्सप्रेस रेलगाड़ी का निर्माण किस फैक्ट्री में किया गया है? तो वंदे भारत एक्सप्रेस जो कि ट्रेन 18 का बदला हुआ नाम है, इस ट्रेन इस रेलगाड़ी का निर्माण इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में किया गया है। ठीक है, वंदे भारत एक्सप्रेस रेलगाड़ी का निर्माण किस फैक्ट्री में किया गया है? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में किया गया है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 में भारत रत्न निम्नलिखित में से किसे दिया गया है? देखिए 2019 में देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न तीन लोगों को दिया गया है, नानाजी देशमुख को, भूपेन हजारिका को और प्रणब मुखर्जी को। ठीक है, भूपेन हजारिका जो है, जो कि क्या है, समाज सेवी है, सॉरी भूपेन हजारिका क्या है, कवि हैं, संगीतकार है और गीतकार हैं। और नानाजी देशमुख एक प्रसिद्ध समाज सेवी हैं। ये असम राज्य के प्रमुख समाज सेवी थे। और भूपेन हजारिका जो थे कवि, गीतकार, संगीतकार थे। और प्रणब मुखर्जी हैं जो कि पूर्व राष्ट्रपति थे, पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। तो इन तीनों को वर्ष 2019 में भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पे इसका आंसर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका को, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका को जो है यह पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया है। तो इन तीनों को भारत रत्न दिया गया है 2019 में, नानाजी देशमुख को, भूपेन हजारिका को, प्रणब मुखर्जी को। अगला प्रश्न है, किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया है? तो इसका आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया है। किसे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। अगला प्रश्न है, कोन्याक नृत्य जो अप्रैल 2019 में गिनीज बुक गिनीज बुक में रिकॉर्ड दर्ज कराया, किस राज्य से संबंधित है? तो कोन्याक नृत्य जो है यह नागालैंड की नृत्य है, नागालैंड की नृत्य है यह कोन्याक नृत्य। अगला प्रश्न है, कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना का नया नाम क्या है? देखिए, कजाकिस्तान के लंबे समय तक राष्ट्रपति रहे नूर सुल्तान नजर नजरबायेव, इन्हीं के सम्मान में मार्च 2019 में यहाँ की संसद ने राजधानी अस्ताना का नया नाम नूर सुल्तान नूर सुल्तान रख दिया है। ठीक है, यानी कजाकिस्तान की आ, आ, नया राजधानी कहाँ है? नूर सुल्तान है। ठीक है, नूर सुल्तान इसका नाम रख दिया गया है, अस्ताना का नाम नूर सुल्तान। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटो एंटोनियो गुटेरेस ने किस अवधि को नेल्सन मंडेला शांति दशक के रूप में घोषित किया है? तो 2019 से 2028 के अवधि को जो है नेल्सन मंडेला शांति दशक के रूप में घोषित किया गया है। इसे किसने घोषित किया है? संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने घोषित किया है। और देखिए संयुक्त राष्ट्र महासचिव कौन है वर्तमान में? तो वह है एंटोनियो गुटेरेस। अगला प्रश्न है, ये पुर्तगाल के हैं Antonio Guterres. ICC T twenty world cup 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो आ, आ, इसका आंसर है ऑस्ट्रेलिया में। ICC T twenty world cup 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा। अगला प्रश्न है, तेईस अक्टूबर 2019 को बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है सौरव गांगुली, ठीक है। वर्तमान अध्यक्ष कौन है बीसीसीआई के? सौरव गांगुली हैं। इन्होंने तेईस अक्टूबर 2019 को बीसीसीआई के उनचालीसवें अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है। अगला प्रश्न है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी कौन करेगा? भारत करेगा, ठीक है। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेजबानी भारत करेगा और यह भारत के ओडिशा राज्य में खेला जाएगा। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 कहाँ खेला जाएगा? भारत में खेला जाएगा। और 2022 का महिला हॉकी विश्व कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह तो यह आयोजित किया जाएगा स्पेन और नीदरलैंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ भारत के पहले समुद्री संग्रहालय की स्थापना की जाएगी? तो भारत के पहले समुद्री संग्रहालय की स्थापना गुजरात में की जाएगी और इसकी स्थापना भारत और पुर्तगाल दोनों मिलकर गुजरात के लोथल में करेंगे। अगला प्रश्न है, पेटा का person of the year award 2019 किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है जोकिन राफेल फिनिक्स को, ठीक है। पेटा का person of the year award किसे दिया गया है? जोकिन राफेल फिनिक्स को दिया गया है। और भारत में यह पुरस्कार किसे दिया गया है? विराट कोहली को दिया गया है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में नाटो शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? तो नाटो शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित किया गया? ब्रिटेन में आयोजित किया गया था, ठीक है, ब्रिटेन की राजधानी लंदन में। अगला प्रश्न है, हाल में हाइपरसोनिक हथियारों वाला विश्व का एकमात्र देश कौन बना है? तो इसका आंसर है रूस। हाइपरसोनिक हथियारों वाला विश्व का एकमात्र देश कौन बना है? रूस बना है। अगला प्रश्न है, वायु प्रदूषण से निपटने के लिए किस रेलवे स्टेशन पर ऑक्सीजन पार्लर खोला गया है? तो इसका आंसर है Nashik railway station. Nashik railway station पर जो है ऑक्सीजन पार्लर खोला गया है। ऑक्सीजन पार्लर की अवधारणा नासा की सिफारिश पर आधारित है। शहरों में बढ़ते वायु प्रदूषण से निपटने के लिए एक अनूठी पहल करते हुए यात्रियों को स्वच्छ वायु में सांस लेने का अनुभव प्रदान करने के लिए अभी दिसंबर 2019 में नासिक रेलवे स्टेशन पर एक ऑक्सीजन पार्लर खोला गया है। अगला प्रश्न है, हाल में आठ पश्चिम अफ्रीकी देशों ने अपनी साझा मुद्रा का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो अभी हाल में आठ पश्चिम अफ्रीकी देशों ने अपनी साझा मुद्रा जो कि सी एफ ए फ्रैंक थी, क्या थी? सी एफ ए फ्रैंक, ठीक है, सी एफ ए फ्रैंक थी इनकी मुद्रा, सी एफ ए फ्रैंक, जिसका नाम बदलकर इको रख दिया है, इको रख दिया है, ठीक है। इको मुद्रा 2020 से प्रचलन में आएगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे भारत का अगला विदेश सचिव नियुक्त किया गया है? तो भारत का अगला विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला को नियुक्त किया गया है। हर्षवर्धन श्रृंगला 29 जनवरी 2020 को पदभार संभालेंगे। इन्होंने विजय गोखले का स्थान लिया है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर कर दिया गया है? तो मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे का नाम बदलकर शिवसेना के संस्थापक बाल ठाकरे के नाम पर कर दिया गया है। अगला प्रश्न है question number one sixty five, rugby world cup 2019 किसने जीता? तो रग्बी वर्ल्ड कप 2019 का खिताब दक्षिण अफ्रीका ने जीता है। किसे हराकर जीता है? इंग्लैंड को हराकर जीता है। रग्बी वर्ल्ड कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? जापान में किया गया था। 20 सितंबर से 2 नवंबर के बीच आयोजित किया गया था यह। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की है? तो अभी हाल में गांधी नागरिक शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा पुर्तगाल ने की है। अगला प्रश्न है, 3 से 16 दिसंबर 2019 के बीच भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण 14 का समापन हुआ है? तो सूर्य किरण 14 का जो नामक जो संयुक्त सैन्य अभ्यास था, इसका आयोजन भारत और नेपाल के बीच संपन्न हुआ है। यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है, और इसका आयोजन नेपाल में किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल में किसे भारत का अगला थल सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो देखिए, भारत के अगले थल सेना प्रमुख होंगे मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है। ये जो है मनोज मुकुंद नरवाने जनरल बिपिन रावत का स्थान लेंगे। जनरल बिपिन रावत 31 दिसंबर को रिटायर हो जाएंगे। वर्तमान वायुसेना प्रमुख कौन है? तो वर्तमान वायुसेना प्रमुख है राकेश कुमार सिंह भदौरिया और वर्तमान नौसेना प्रमुख कौन है? करमवीर सिंह है। तो आप इन तीनों प्रमुख को याद रखिएगा। थल सेना प्रमुख कौन है? मनोज मुकुंद नरवाने बनेंगे। और नौसेना प्रमुख कौन है? वर्तमान नौसेना प्रमुख करमवीर सिंह है और वर्तमान वायुसेना प्रमुख कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया है। अगला प्रश्न है, इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2020 के अनुसार रोजगार हासिल करने की क्षमता में शीर्ष राज्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र, ठीक है। और शहरों के मामले में नंबर वन कौन है? तो मुंबई है। इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2020 के अनुसार रोजगार हासिल करने की क्षमता में शीर्ष स्थान महाराष्ट्र का है और शहरों के मामले में नंबर वन पर है मुंबई। अगला प्रश्न है, हाल में जारी वर्ष 2019 की ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर है? तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2019 में भारत जो है 112वें स्थान पर है, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस शहर को हाल में दुनिया का प्रमुख स्पोर्ट्स टूरिज्म डेस्टिनेशन चुना गया है? तो अभी दिसंबर में ही दुनिया का प्रमुख sports tourism destination Abu Dhabi को चुना गया है। अबू धाबी किस देश की राजधानी है? तो यह जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत कौन सा स्थान मिला है? भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत को एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है।
अगला प्रश्न है, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार किस देश के प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता मिल जाएगी? तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है उपरोक्त सभी। आ, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, आ, इन तीनों देशों के प्रताड़ित अल्पसंख्यकों को, जिसमें छह अल्पसंख्यक शामिल हैं, हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी और ईसाई, इन देशों से आए इन सभी अल्पसंख्यकों को बगैर वैध दस्तावेजों के भी भारतीय नागरिकता मिल जाएगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन दुनिया के किसी भी देश की पहली सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री बनी है? तो दुनिया की सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री बनी है सना मारिन, ठीक है, ये कहाँ की प्रधानमंत्री बनी है? फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी है। इनका उम्र अभी चौंतीस साल है। अगला प्रश्न है, 24 सितंबर 2019 को किसे Bill and Melinda Gates Foundation के प्रतिष्ठित ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? देखिए, Bill and Melinda Gates Foundation का एक 2019 के लिए प्रतिष्ठित ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड जो है, इस अवार्ड से जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है। इन्हें स्वच्छता के लिए किए गए कार्य, महत्वपूर्ण सुधार और नेतृत्व के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, 3 से 7 जनवरी 2020 के मध्य 107वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो 107वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बंगलुरु में किया जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल में भारत सरकार ने किसके नाम पर देश की एकता और अखंडता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का गठन किया है? तो इसका आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। और इस पुरस्कार का नाम क्या होगा? सरदार, इस पुरस्कार का नाम होगा सरदार पटेल राष्ट्रीय एकता पुरस्कार, ठीक है। अगला प्रश्न है, 8 दिसंबर 2019 को प्रकाशित पुस्तक माइंड मास्टर किस प्रसिद्ध खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो माइंड मास्टर नामक पुस्तक जो है यह प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथ अभिनव बिंद्रा, ठीक है, अभिनव बिंद्रा की आत्मकथा है, सॉरी विश्वनाथ आनंद की है, विश्वनाथ आनंद की। माइंड मास्टर जो है यह किसकी आत्मकथा है? विश्वनाथ आनंद की आत्मकथा है, विश्वनाथ आनंद, आप इसे याद रखिएगा। विश्वनाथ आनंद जो है ये शतरंज खिलाड़ी हैं और इन्होंने ही अभी अपनी आत्मकथा लिखी है जिसका नाम है माइंड मास्टर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने FIFA best player of the year 2019 award जीता है? तो FIFA best player of the year 2019 award जीता है लियोनेल मेसी ने, ठीक है, लियो लियोनेल मेसी ने जीता है। लियोनेल मेसी किस देश के हैं? तो ये अर्जेंटीना के हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय को फाउंडेशन फॉर एक्सीलेंस संगठन ने अमेरिका में शिक्षा से संबंधित द एजुकेशन एक्सीलेंस अवार्ड 2019 से सम्मानित किया है? तो यह सम्मानित किया गया है आनंद कुमार को, ठीक है। आईआईटी प्रवेश परीक्षा की तैयारी कराने वाली कोचिंग संस्था सुपर थर्टी के संस्थापक और गणित के विख्यात शिक्षक आनंद कुमार को अमेरिका में शिक्षा से जुड़े द एजुकेशन एक्सीलेंस अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। इन्हें यह पुरस्कार जो है किस संगठन ने दिया है? फाउंडेशन फॉर एक्सीलेंस संगठन ने दिया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने रोहतांग दर्रे के नीचे बनी लेह और मनाली को जोड़ने वाली सामरिक सुरंग का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो इसका आंसर है अटल सुरंग, अटल सुरंग, ठीक है, अटल सुरंग नाम रख दिया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आईफा अवार्ड 2019 में किसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है? तो आईफा अवार्ड 2019 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है राजी फिल्म को, ठीक है, फिल्म राजी को मिला है। और राजी फिल्म के डायरेक्टर कौन है? मेघना गुलजार हैं। अगला प्रश्न है, आईफा अवार्ड्स 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? तो आईफा अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को। किस फिल्म के लिए मिला है? राजी फिल्म के लिए मिला है। राजी फिल्म के डायरेक्टर कौन है? मेघना गुलजार हैं। अगला प्रश्न है, आईफा अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता सब, सब, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो देखिए इसका आंसर है रणवीर सिंह, ठीक है। आईफा अवार्ड 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है रणवीर सिंह को। किस फिल्म के लिए? पद्मावत के लिए मिला है। अगला प्रश्न है, आईफा अवार्ड 2019 में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो आईफा अवार्ड 2019 में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है श्री राम राघवन को। किस फिल्म के लिए? अंधाधुन फिल्म के लिए मिला है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक 14 दिसंबर 2019 को कानपुर में आयोजित की गई, ठीक है, कानपुर में आयोजित की गई थी। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। अगला प्रश्न है, 18 सितंबर 2019 को प्रसिद्ध व्यक्तित्व श्याम रामसे का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो देखिए श्याम रामसे जो थे वह एक प्रसिद्ध फिल्म निर्देश फिल्म निर्देशक थे, ठीक है, श्याम रामसे फिल्म निर्देशक थे जिनका भी हाल में निधन हो गया है। अगला प्रश्न है, किस क्रिकेट टीम ने अंडर 19 एशिया कप 2019 का खिताब जीता है? तो अंडर 19 एशिया कप 2019 का खिताब जीता है भारत ने जीता है, ठीक है, भारत ने जीता है। फाइनल में फाइनल मैच में किसे हराया था भारत ने? तो यह हराया था बांग्लादेश को। अंडर 19 एशिया कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? श्रीलंका में किया गया था।
अगला प्रश्न है, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 का खिताब किसने जीता? तो इसका आंसर है इंग्लैंड ने। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 का खिताब इंग्लैंड ने जीता है। किसे हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर जीता है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? इंग्लैंड और वेल्स में किया गया था, इन दोनों जगह पर किया गया था। अगला प्रश्न है, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 कहाँ खेला जाएगा? तो देखिए आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 जो है यह कहाँ खेला जाएगा? तो यह भारत में खेला जाएगा। अगला प्रश्न है, वर्ष 2018 का छियासठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? तो वर्ष 2018 का छियासठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है अमिताभ बच्चन को। अगला प्रश्न है, हाल में यूएस ओपन 2019 के महिला एकल खिताब किसने जीता? तो देखिए यूएस ओपन 2019 के महिला एकल का खिताब जीता है बियांका एंड्रेस्क्यू ने, ठीक है, बियांका एंड्रेस्क्यू ने जीता है, ये कनाडा की हैं। इन्होंने फाइनल में सेरेना विलियम्स को हराया था। नाओमी ओसाका, नाओमी ओसाका जो है ये जापान की है और इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 का खिताब जीता था। यहाँ बात की जा रही है महिला एकल वर्ग की, ठीक है। एस्ले बाटे जो है ये ऑस्ट्रेलिया की है और इन्होंने फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब जीता है। और सिमोना हालेप, सिमोना हालेप ये जो है इन्होंने विंबलडन ओपन, विंबलडन ओपन 2019 का खिताब जीता है और ये कहाँ की हैं? रोमानिया की हैं। अगला प्रश्न है, यूएस ओपन 2019 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो यूएस ओपन 2019 में पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता है, ठीक है। यूएस ओपन 2019 किसने जीता है? पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। राफेल नडाल किस देश के हैं? तो ये स्पेन के हैं। फ्रेंच ओपन, फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब भी जो है राफेल नडाल ने ही जीता है। फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन दोनों का खिताब 2019 का राफेल नडाल ने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 और विंबलडन 2019 का खिताब पुरुष एकल में नोवाक जोकोविच ने जीता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन ओपन और विंबलडन ये दोनों, ऑस्ट्रेलियन ओपन और विंबलडन 2019 का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है। और यूएस ओपन 2019 और फ्रेंच ओपन 2019 राफेल नडाल ने जीता है, ठीक है। नोवाक जोकोविच किस देश के हैं? सर्बिया के हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है? तो इसका आंसर है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम कहाँ पे है? दिल्ली में है और यह एक क्रिकेट स्टेडियम है। हाल ही में इसका नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में कौन रोजर फेडरर को किसी सेट में हराने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने? तो वह बने हैं सुमित नागल, ठीक है। सुमित नागल ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये नई दिल्ली के हैं और ये कौन सा खेल खेलते हैं? टेनिस खेल खेलते हैं। टेनिस खिलाड़ी हैं ये दोनों ही, रोजर फेडरर और सुमित नागल दोनों टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शहर में बायो एशिया 2020 का आयोजन किया जाएगा? तो बायो एशिया 2020 का आयोजन 17 से 19 फरवरी के बीच हैदराबाद में किया जाएगा, ठीक है। हैदराबाद में आयोजित किया जाएगा बायो एशिया 2020। और इसकी थीम क्या रखी गई है? तो इसकी थीम रखी गई है टुडे फॉर टुमारो।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 अगस्त 2019 को किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को the King Hamad Order of the Renaissance से सम्मानित किया है? तो इसका आंसर है बहरीन। ठीक है, बहरीन की राजधानी कहाँ है? मनामा है। बहरीन को मोतियों का द्वीप कहा जाता है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में दिसंबर 2019 में पेप्सिको ने अपने पेप्सी ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो पेप्सिको कंपनी ने अपने पेप्सी ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है सलमान खान को। ठीक है, वह अगले दो वर्ष तक कोल्ड ड्रिंक्स ब्रांड पेप्सी का प्रचार करेंगे। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में किस भारतीय खिलाड़ी ने विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर है कोमालिका बारी। ठीक है, कोमालिका बारी ये कहाँ की हैं? ये झारखंड के हैं और इन्होंने अगस्त 2019 में विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। अगला प्रश्न है, हाल में पाकिस्तान के किस पूर्व राष्ट्रपति को देशद्रोह के मामले में फांसी की सजा सुनाई गई है? आंसर है परवेज मुशर्रफ। वे 20 जून 2001 से 18 अगस्त 2018 तक, सॉरी 20 जून 2001 से 2001 से 2001 से 2018 अगस्त 2008 तक पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे परवेज मुशर्रफ। तीन नवंबर 2007 को देश में इमरजेंसी लगाने के जुर्म में परवेज मुशर्रफ पर दिसंबर 2013 में देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया गया था। परवेज मुशर्रफ को 31 मार्च 2014 को दोषी ठहराया गया था और अब 17 दिसंबर 2019 को पेशावर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस वकार अहमद सेठ की अध्यक्षता में विशेष अदालत की तीन सदस्यीय पीठ ने इन्हें फांसी की सजा सुनाई है। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में किस भारतीय को संयुक्त अरब अमीरात का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद ऑर्डर ऑफ जायद मिला है? ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है ऑर्डर ऑफ जायद, यह किसे मिला है अगस्त 2019 में? तो यह मिला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। अगला प्रश्न है, 26 दिसंबर 2019 को ईट राइट मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी 26 दिसंबर को दूसरे ईट राइट मेला का उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। इसका उद्घाटन केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया है। अगला प्रश्न है, 24 दिसंबर 2019 को एली विलिस का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह अमेरिका की एक प्रसिद्ध गीतकार थे। ठीक है, एली विलिस कौन थे? प्रसिद्ध गीतकार थी अमेरिका के, और इन्हें ग्रेमी अवार्ड भी मिला था, इसलिए इनका नाम बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल में कौन वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है? आंसर है पीवी सिंधु। ठीक है, PV Sindhu PV Sindhu world badminton championship जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है। अगला प्रश्न है, 27 दिसंबर 2019 को आई UIDAI की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने करोड़ निवासियों के पास आधार कार्ड है? तो अभी 27 दिसंबर 2019 को UIDAI ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार भारत में अब तक कुल 125 करोड़ निवासियों के पास आधार कार्ड है। एग्जाम में का फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है UIDAI का unique identification authority of India. तो आप इसका फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 जो कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, इस बार 2019 में दो खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया गया है, दीपा मलिक को और बजरंग पुनिया को। ठीक है, इन दोनों को यह पुरस्कार दिया गया है, यानी इसका आंसर जो है उपरोक्त दोनों है। दीपा मलिक जो है ये कुश्ती से संबंधित है और बजरंग पुनिया एक पैरा एथलेटिक्स से है। बजरंग पुनिया जो है ये हरियाणा के झज्जर जिले से है, जबकि दीपा मलिक कहाँ की है? ये हरियाणा के सोनीपत जिले से है। अगला प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कार 2019 से कितने खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी 19। ठीक है, अर्जुन पुरस्कार यह खेल के क्षेत्र में दिया जाता है और 2019 में 19 खिलाड़ियों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, मो सरकार, जिसका अर्थ है मेरी सरकार, योजना किस राज्य की योजना है? तो मो सरकार जो है यह किस राज्य की योजना है? ओडिशा राज्य की योजना है। अगला प्रश्न है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड 2019 में sports women of the year का अवार्ड किसने जीता है? तो वह जीता है अमेरिकी जिम्नास्ट साइमन बाइल्स ने। ठीक है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड 2019 में sports women of the year का अवार्ड साइमन बाइल्स ने जीता है। ये कहाँ की है? अमेरिका की है, अमेरिका की जिम्नास्ट है। अगला प्रश्न है, 2019 लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स में sports man of the year का अवार्ड किसने जीता है? यहाँ पर देखिए स्पोर्ट्स मैन है, ठीक है, यहाँ पे स्पोर्ट्स वुमेन था जिसका खिताब जीता था साइमन बाइल्स ने। Sports women of the year का अवार्ड किसने जीता है 2019 में? तो यह जीता है सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने। अगला प्रश्न है, 29 सितंबर 2019 को नेपाल में संपन्न सैफ अंडर 18 चैंपियनशिप 2019 का खिताब किस देश ने जीता? आंसर है भारत ने जीता है। और फाइनल मैच में भारत ने किसको हराया था? बांग्लादेश को हराया था। सैफ अंडर 18 चैंपियनशिप 2019 का आयोजन कहाँ हुआ था? नेपाल में हुआ था। एस एफ एफ का फुल फॉर्म क्या है? एस ए एफ एफ का फुल फॉर्म है, तो इसका फुल फॉर्म है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। ठीक है, अगला प्रश्न है, सैफ अंडर 15 चैंपियनशिप 2019 भारत में, आ, आ, में भारत ने किसको हराया? तो देखिए सैफ अंडर 15 चैंपियनशिप में भारत ने जो है आ, आ, भारत ने ही जीता है और इसमें फाइनल में भारत ने नेपाल को हराया है। ठीक है, नेपाल को हराया था। सैफ अंडर 15 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? पश्चिम बंगाल में किया गया था। अगला प्रश्न है, रायतू भरोसा किस राज्य की योजना है? तो रायतू भरोसा जो है यह योजना है आंध्र प्रदेश राज्य के। ठीक है, और एक है रायतू बंधु योजना। ठीक है, रायतू बंधु योजना किस राज्य की योजना है? तो यह तेलंगाना की है। और रायतू भरोसा योजना है आंध्र प्रदेश की। रायतू बंधु योजना तेलंगाना की है, रायतू भरोसा योजना आंध्र प्रदेश की है।
अगला प्रश्न है, 7 से 9 सितंबर 2020 तक विश्व कॉफी सम्मेलन 2020 के पांचवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा बंगलुरु में, ठीक है। और इसका खास बात यह है कि इसका आयोजन भारत में पहली बार किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 में प्रसिद्ध खोन रामलीला का आयोजन किस राज्य द्वारा किया गया? आंसर है उत्तर प्रदेश, ठीक है। खोन रामलीला जो है, जो कि थाईलैंड की विश्व प्रसिद्ध रामलीला है, इसमें भाग लेने वाले जितने भी कलाकार होते हैं वो सभी मुखौटे लगाकर नाटक प्रस्तुत करते हैं। इस रामलीला में कुछ भी बोलकर प्रस्तुति नहीं की जाती है, बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता रहता है और यह म्यूजिक रामायण की पूरी कहानी बयां करती है। तो इसी म्यूजिक के अनुसार वे सभी नाटक करते हैं। और अभी हाल में इसका आयोजन भारत में कहाँ किया गया है? उत्तर प्रदेश में किया गया, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अयोध्या में हुआ है। और यह खोन रामलीला जो है यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल है। अगला प्रश्न है, 19 अक्टूबर से 2 नवंबर 2019 के बीच मिजोरम में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन 2019 का आयोजन संपन्न हुआ है? तो देखिए, धर्म गार्जियन 2019 जो कि मिजोरम में संपन्न हुआ है, यह भारत और जापान के बीच के संयुक्त सैन्य अभ्यास थी। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में किस राज्य में लोसार महोत्सव की शुरुआत हुई है? तो इसका आंसर है लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2019 में किस देश में फैन फोने नामक चक्रवात आया? तो देखिए, फैन फोने चक्रवात अभी दिसंबर में फिलीपींस में आया है। अगला प्रश्न है, भारत नवाचार सूचकांक 2019 में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा? तो भारत नवाचार सूचकांक 2019 में प्रथम स्थान पर कर्नाटक राज्य रहा, दूसरे स्थान पर तमिलनाडु व तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र रहा है। अगला प्रश्न है, 19 जून 2019 को आयोजित वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की 20वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो इस बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमन ने की है, ठीक है। अगला प्रश्न है, 2019 की सातवीं आर्थिक जनगणना किसने शुरू की है? तो 2019 में सातवीं आर्थिक जनगणना सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन कार्यान्वयन मंत्रालय ने शुरू की है। और अगला प्रश्न है, हाल में समाचारों में सामान्यकृत वरीयता प्रणाली चर्चा में रहा, यह व्यापार कार्यक्रम किस देश का है? आंसर है अमेरिका का, ठीक है। सामान्यकृत वरीयता प्रणाली जो कि चर्चा में रहा, यह व्यापार कार्यक्रम किस देश का है? अमेरिका का है। अगला प्रश्न है, हाल में प्रकाशित पुस्तक माई लाइफ माई मिशन किसकी आत्मकथा है? तो यह आत्मकथा है बाबा रामदेव की, ठीक है। और इस पुस्तक को माई लाइफ माई मिशन पुस्तक को बाबा रामदेव ने वरिष्ठ पत्रकार विनय माहुरकर के साथ लिखा है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे जून 2019 में पुनः देश का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है अजीत डोभाल। अजीत डोभाल को लगातार दूसरी बार देश का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है और इनका कार्यकाल अगले पाँच वर्षों के लिए है। अगला प्रश्न है, 25 जून 2019 को मोहन रानाडे का निधन हो गया, वह कौन थे? तो वह एक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे। ठीक है, मोहन रानाडे स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने गोवा की स्वतंत्रता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। किसकी स्वतंत्रता में? गोवा की स्वतंत्रता में। अगला प्रश्न है, ओडिशा स्थित national aluminium company limited NALCO को जुलाई 2019 में किस योजना को शुरू करने और लागू करने के लिए उत्कृष्ट कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के लिए प्रतिष्ठित राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है? तो नालको को यह पुरस्कार उसके द्वारा शुरू की गई नालको की लाडली योजना के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है, Red Ink journalist of the year award 2019 किसने जीता? आंसर है रचना खैरा ने। ठीक है, Red Ink journalist of the year award 2019 किसने जीता है? रचना खैरा ने जीता है। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेला कहाँ आयोजित किया गया? तो इसका आंसर है नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेला कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में आयोजित किया गया है, अक्टूबर में किया गया था। अगला प्रश्न है, one nation one ration card योजना कब से लागू की जाएगी? तो one nation one ration card योजना पूरे देश में 1 जून 2020 से लागू की जाएगी। इस योजना के पूरी तरह लागू हो जाने के बाद देश का कोई भी राशन कार्ड धारक देश के किसी भी राज्य में किसी भी पीडीएस दुकान से अपना राशन खरीद सकेगा। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2019 में प्रसिद्ध चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है जम्मू कश्मीर राज्य में। ठीक है, प्रसिद्ध चेनानी नासिर सुरंग कहाँ पे स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है और इसका नाम बदलकर अब क्या रख दिया गया है? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रख दिया गया है। अगला प्रश्न है, आईसीसी क्रिकेट ऑफ फेम 2019 में शामिल होने वाले छठे भारतीय कौन बने? तो वह बने हैं सचिन तेंदुलकर। ठीक है, ICC cricket of the fame 2019 में शामिल होने वाले छठे भारतीय कौन बने हैं? सचिन तेंदुलकर बने हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर है चंद्रिमा शाह। वह भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। चंद्रिमा शाह 2020 से अपना कार्यभार संभालेंगी और उनका कार्यकाल 2022 तक होगा। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग नामक पुस्तक का विमोचन किया है, इसके लेखक कौन है? तो लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग नामक पुस्तक के लेखक हैं एम वेंकैया नायडू। ठीक है, अगला प्रश्न है, मई 2019 में मसाला बॉन्ड जारी करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन है? तो मसाला बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य है, भारतीय राज्य है, वह है केरल। अगला प्रश्न है, इक्कीसवीं कॉमनवेल्थ टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई? तो यह आयोजित की गई थी कटक, उड़ीसा में, ठीक है। और इसका विजेता कौन रहा? भारत रहा। महिला और पुरुष वर्ग दोनों का विजेता भारत रहा था। अगला प्रश्न है, आईबीएसएफ स्नूकर वर्ल्ड कप 2019 किसने जीता है? तो इसे जीता है पाकिस्तान ने। किसे हरा कर जीता है? भारत को हरा कर जीता है। और इसका आयोजन कहाँ किया गया था? आईबीएसएफ स्नूकर वर्ल्ड कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका आयोजन कतर में किया गया था, ठीक है, कतर की राजधानी दोहा में किया गया था। अगला प्रश्न है, जुलाई 2019 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सीएम हेल्पलाइन हेल्पलाइन नंबर 1076 शुरू किया है? तो यह शुरू किया है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुरू किया है मुख्यमंत्री सीएम हेल्पलाइन नंबर जो कि है 1076। अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो यह आयोजित हुआ था बिश्केक में, ठीक है। बिश्केक किसकी राजधानी है? किर्गिस्तान की राजधानी है। यहीं पर आयोजित हुआ था शंघाई सहयोग संगठन 2019। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य 105 करोड़ रुपए की लागत से भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र स्थापित कर रहा है? तो आंसर है केरल, ठीक है, केरल। और यह कहाँ स्थापित किया जा रहा है? केरल के कोट्टूर में स्थापित किया जा रहा है और यह भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र है। अगला प्रश्न है question number two hundred forty, stand up India योजना को किस वर्ष तक बढ़ाया गया है? तो स्टैंड अप इंडिया को जो है, स्टैंड अप इंडिया योजना को वर्ष 2025 तक बढ़ाया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला फिल्म संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो भारत का पहला फिल्म संग्रहालय खोला गया है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2019 में यूनेस्को द्वारा किस भारतीय स्थल को विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है? तो यह शामिल किया गया है राजस्थान की राजधानी जयपुर को, ठीक है। जयपुर को पिंक सिटी यानी गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2019 में तीसवें समर यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ किया गया था? तो तीसवें समर यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किया गया था नेपल्स में, ठीक है। नेपल्स कहाँ पे है? इटली में है। अगला प्रश्न है, 28 दिसंबर 2019 को मांडू उत्सव का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो मांडू उत्सव का शुभारंभ मध्य प्रदेश में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है, किसने आ, किसने विश्वविद्यालयों में आ, आ, अनुसंधान, संस्कृति और नवाचार को मजबूत करने के उद्देश्य से स्ट्राइड योजना शुरू की है? तो स्ट्राइड योजना को शुरू की है यूजीसी ने, ठीक है। यूजीसी का फुल फॉर्म क्या है? यूनियन ग्रांट कमीशन ने, और अभी इसी ने ही यूजीसी ने ही स्ट्राइड योजना को शुरू की है। अगला प्रश्न है, 27 दिसंबर 2019 को विकास सबनीस का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वे एक प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे, ठीक है। विकास सबनीस एक प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे।
अगला प्रश्न है, वह अरब देश जिसे वित्तीय कार्रवाई कार्यबल की पूर्ण सदस्यता दी गई है, तो वह पहला अरब देश कौन है जिसे एफ ए टी एफ की पूर्ण सदस्यता सदस्यता दी गई है? तो वह है सऊदी अरब। ठीक है, अगला प्रश्न है, चेहरे की पहचान फेशियल रिकॉग्निशन पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला अमेरिकी शहर कौन सा है? तो वह है सैन फ्रांसिस्को। ठीक है, फेशियल रिकॉग्निशन पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला अमेरिकी शहर कौन है? सैन फ्रांसिस्को है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2019 में किसने D E F expo 2020 mobile app launch किया है? तो D E F expo 2020 mobile app को वर्तमान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, सौभाग्य योजना के अंतर्गत देश का पहला पूर्णतः विद्युतीकृत राज्य कौन बन गया है? आंसर है तेलंगाना। ठीक है, सौभाग्य योजना के अंतर्गत देश का पहला पूर्णतः विद्युतीकृत राज्य बन गया है, कौन सा राज्य? तेलंगाना राज्य बन गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे तेंजिंग नॉर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है? तो अभी हाल में तेंजिंग नॉर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2018 से अपर्णा कुमार को सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, सितंबर 2019 में किस मेट्रो का नाम बदलकर राजा भोज के नाम पर रखा गया है? आंसर है भोपाल मेट्रो। भोपाल मेट्रो का नाम बदलकर राजा भोज के नाम पर रखा गया है। अब भोपाल मेट्रो किस नाम से जाना जाएगा? तो अब भोपाल मेट्रो जो है भोज मेट्रो के नाम से जाना जाएगा। अगला प्रश्न है, 2022 में शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए 2022 में शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन चीन की राजधानी बीजिंग में किया जाएगा। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 कहाँ होगा? टोक्यो जापान में होगा। ठीक है, 2020 में होगा ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ पे होगा? टोक्यो जापान में होगा। और 2024 का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ होगा? तो यह होगा पेरिस में। ठीक है, फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। अगला प्रश्न है, कचरे से ऊर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला मेट्रो कौन बना? आंसर है दिल्ली मेट्रो। कचरे से ऊर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला मेट्रो बना है दिल्ली मेट्रो। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे United Nations global climate action award मिला है? तो अभी हाल में भारतीय कंपनी इन्फोसिस को United Nations global climate action award मिला है। अगला प्रश्न है, वेणु माधव जिनका 25 सितंबर 2019 को निधन हो गया, वे कौन थे? तो वेणु माधव जो थे एक प्रसिद्ध अभिनेता थे। ठीक है, वे तेलुगु फिल्म में कॉमेडियन का किरदार निभाते थे। अगला प्रश्न है, reset regaining India's economic legacy किताब किसने लिखी है? तो reset regaining India's economic legacy नामक किताब को लिखी है, आ, इसे लिखी है बीजेपी सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में नुआखाई त्यौहार किस राज्य में मनाया गया है? तो अभी हाल में नुआखाई त्यौहार ओडिशा राज्य में मनाया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में 2 अक्टूबर 2019 को किस राज्य ने तंबाकू और पान मसाला पर प्रतिबंध लगाया है? आंसर है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2019 में किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से संन्यास की घोषणा की है? तो इसका आंसर है आ, मिताली राज। ठीक है, सितंबर 2019 में मिताली राज जो है इन्होंने आ, महिला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, महिला फीफा विश्व कप 2019 का खिताब किसने जीता? तो महिला फीफा विश्व कप 2019 का खिताब अमेरिका ने जीता है। किसे हराकर जीता है? फाइनल में किसे हराया था इसने? नीदरलैंड को हराया था। फीफा विश्व कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? फ्रांस में किया गया था। ठीक है, महिला फीफा विश्व कप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? फ्रांस में किया गया था। पुरुष फीफा विश्व कप 2018 किसने जीता था? तो इसे इसे फ्रांस ने जीता था। ठीक है, पुरुष फीफा विश्व कप 2018 फ्रांस ने जीता था और महिला फीफा विश्व कप 2019 किसने जीता था? जीता है अमेरिका ने जीता है। और फ्रांस फीफा विश्व कप 2018 पुरुष वाला फ्रांस ने जीता था। किसे हराकर? क्रोएशिया को हराकर जीता था। पुरुष फीफा विश्व कप 2018 कहाँ खेला गया था? रूस में खेला गया था। अगला प्रश्न है, 2022 का फीफा विश्व कप जो कि पुरुषों का है, ठीक है, 2022 का फीफा विश्व कप पुरुषों का कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो पुरुषों का फीफा विश्व कप 2020 22 जो है 2022 यह कतर कतर में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, जल संसाधन और पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालयों को मिलाकर कौन सा मंत्रालय बनाया गया है? तो देखिए, जल संसाधन और पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालयों को मिलाकर एक नया मंत्रालय बनाया गया है, जल शक्ति मंत्रालय। ठीक है, जल शक्ति मंत्रालय के वर्तमान मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो अभी हाल में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के नए प्रमुख बने हैं, वह बने हैं राफेल ग्रासी। ठीक है, राफेल ग्रासी बने हैं और इनको चार इनको चार साल के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, नवंबर 2019 में भारत का पहला डे नाइट टेस्ट मैच कहाँ खेला गया? तो भारत का पहला day night test match Kolkata के ईडन गार्डन स्टेडियम में खेला गया है। यह मैच भारत और किसके बीच हुआ था? भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ था। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वर्ष 2019 के लिए विश्व यात्रा और पर्यटन प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत इस सोच इस सूची में चौंतीसवें स्थान पर रहा। पहले स्थान पर स्पेन, दूसरे और तीसरे स्थान पर फ्रांस और जर्मनी है। अगला प्रश्न है, भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में कुल कितने सीटी सीटें जीती है? तो 2019 का लोकसभा चुनाव जो कि सत्रहवीं लोकसभा चुनाव था, तो इसमें जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी ने कुल बावन सीटें जीती है। बीजेपी जो है 303 सीटें जीती है, बीजेपी 303 सीटें।
अगला प्रश्न है, 8 सितंबर 2019 को राम जेठमलानी का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो राम जेठमलानी जो थे एक सुप्रसिद्ध भारतीय वकील और राजनीतिज्ञ थे। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य की POLICE ने सी प्लान नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो अभी हाल में उत्तर प्रदेश की POLICE ने असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए सी प्लान नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, पेड़ों की नई जिंदगी देने के लिए पहली ट्री एम्बुलेंस की शुरुआत किसने की है? तो भारत की पहली ट्री एम्बुलेंस की शुरुआत चेन्नई ने की है, चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चेन्नई सेंट्रल RAILWAY स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम किसके नाम पर रखा गया है? देखिए, अभी हाल ही में चेन्नई सेंट्रल RAILWAY स्टेशन का नाम बदल बदल दिया गया है और इसका नाम बदलकर नया नाम एम जी रामचंद्रन के नाम पर रखा गया है। ठीक है, डॉक्टर एम जी रामचंद्रन ये ए आई ए डी एम के के संस्थापक तथा वर्ष 1977 से उन्नीस सौ सतासी के बीच तमिलनाडु के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। अगला प्रश्न है, चालीसवां सरला पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया है? तो चालीसवां सरला पुरस्कार जो है 2019 यह प्रदान किया गया है प्रसिद्ध ओडिया लेखक प्रदीप दास को। ठीक है, इन्हें यह पुरस्कार उनके कविता संग्रह चारू चिबार ओ चारज्जा के लिए प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, रग्बी विश्व कप 2019 किसने जीता? तो रग्बी विश्व कप 2019 किसने जीता है? तो इसे जीता है दक्षिण अफ्रीका ने। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका ने जीता है फ्रांस को हराकर। और यह कहाँ खेला गया था? तो यह खेला गया था जापान में। अगला प्रश्न है, किस खेल को 2022 राष्ट्रमंडल खेलों से बाहर रखा गया है? तो देखिए 2022 राष्ट्र 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों से शूटिंग यानी कि निशानेबाजी को बाहर रखा गया है, इस खे, इसमें इस खेल को शामिल नहीं किया गया है। 2022 में राष्ट्रमंडल खेल कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ होगा? आ, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ठीक है, 2022 का राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पे खेला जाएगा, कॉमनवेल्थ गेम्स 2020 कहाँ होगा, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का पहला डायनासोर संग्रहालय व जीवाश्म पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है गुजरात में। अगला प्रश्न है, साहित्य के लिए दिया जाने वाला जेसीबी पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो जेबी जेसीबी पुरस्कार 2019 जो कि साहित्य के लिए दिया जाता है, इस पुरस्कार से माधुरी विजय को सम्मानित किया गया है। इन्हें यह पुरस्कार इनके पहले उपन्यास द फार फील्ड के लिए प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी का नाम क्या है जो 2020 में लॉन्च होगी? तो इसका नाम है लिब्रा। क्या नाम है? लिब्रा नाम है। फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी या डिजिटल करेंसी का नाम लिब्रा है और इसे 2020 में लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का पहला केंद्रीय POLICE विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला केंद्रीय POLICE विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 मई 2019 को जापान के नए सम्राट कौन बने हैं? तो जापान के नए सम्राट बने हैं नारुहितो, ठीक है। जापान के नए सम्राट कौन बने हैं? नारुहितो बने हैं। और नारुहितो जो है ये जापान के 126वें सम्राट बने हैं। अगला प्रश्न है, हाल में टीम इंडिया का नया आधिकारिक प्रायोजक कौन बना है? तो अभी हाल में टीम इंडिया का नया आधिकारिक प्रायोजक बना है बायजूस, ठीक है। इससे पहले टीम इंडिया का मुख्य प्रायोजक कौन था? तो वह था ओप्पो, लेकिन अब इसका नया आधिकारिक प्रायोजक बन गया है बायजूस, ठीक है। और यह क्या है, बायजूस क्या है? तो ये एक लर्निंग ऐप है जो शिक्षा और तकनीक के मामले में ऑनलाइन ट्यूशन देती है। यह एक भारतीय कंपनी है, इसका मुख्यालय बंगलुरु में है। अगला प्रश्न है, हाल में यूनेस्को ने किस शहर को क्रिएटिव सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी का खिताब दिया है? तो अभी हाल में यूनेस्को ने हैदराबाद शहर को creative city of creative city of gastronomy का खिताब दिया है और मुंबई को जो है, मुंबई को क्रिएटिव सिटी ऑफ फिल्म का खिताब दिया है। तो आप इन दोनों को याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के किस मिशन का उद्देश्य दिसंबर 2021 तक अंतरिक्ष में मनुष्य को भेजना है? आंसर है गगनयान मिशन। गगनयान मिशन को दिसंबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा। किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। और इसका उद्देश्य अंतरिक्ष में मानव को भेजना है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में वॉलमार्ट इंडिया ने किस बैंक के साथ मिलकर credit card credit card launch किया है? तो वॉलमार्ट इंडिया ने HDFC bank के साथ मिलकर क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, ओडिशा में आए उष्णकटिबंधीय चक्रवात का नाम क्या था जिसने मई 2019 में काफ़ी तबाही मचाई थी? तो वह जो तूफान था उसका नाम था आ, उसका नाम था फानी, ठीक है। आ, आ, मई 2019 में ओडिशा में कौन सा तूफान आया था? फानी तूफान आया था। और अभी नवंबर में बुलबुल चक्रवात आया था, ठीक है, नवंबर में वह जो था फानी चक्रवात था। और देखिए नवंबर में जो है बुलबुल चक्रवात आया था, ठीक है। बुलबुल चक्रवात चक्रवात कहाँ आया था? उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में आया था, जिसने काफ़ी तबाही मचाई बुलबुल चक्रवात। और मई 2019 में उड़ीसा में कौन सा उष्णकटिबंधीय कटिबंधीय चक्रवात आया था? फानी चक्रवात आया था, ठीक है, फानी चक्रवात। अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ भारत के पहले समुद्री संग्रहालय की स्थापना की जाएगी? तो भारत के पहले समुद्री संग्रहालय की स्थापना गुजरात में की जाएगी, ठीक है, गुजरात के लोथल में की जाएगी। इसकी स्थापना भारत और पुर्तगाल दोनों मिलकर करेंगे। अगला प्रश्न है, भारत का पहला प्राकृतिक आइस कैफे कहाँ शुरू हुआ है? तो भारत का पहला आइस कैफे लद्दाख में शुरू हुआ है, ठीक है, लद्दाख के लेह में शुरू हुआ है। बर्फ से बना ये कैफे चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। अगला प्रश्न है, किस कंपनी ने भारत के स्वच्छ भारत मिशन को बढ़ावा देने हेतु संगम परियोजना शुरू की है?
तो स्वच्छ भारत मिशन को बढ़ावा देने हेतु संगम परियोजना की शुरुआत माइक्रोसॉफ्ट ने की है। अगला प्रश्न है, 29 दिसंबर 2019 को हेमंत सोरेन किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो अभी हेमंत सोरेन झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। हेमंत सोरेन झारखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं। अगला प्रश्न है, भारत का पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया है? तो देखिए, भारत का पहला ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय जो है उत्तर प्रदेश में खोला गया है, उत्तर प्रदेश में कुशीनगर में, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल में किस टेनिस खिलाड़ी ने 2020 में संन्यास लेने की घोषणा की है? तो अभी भारतीय खिलाड़ी लिएंडर पेस ने 2020 के टोक्यो ओलंपिक के बाद संन्यास लेने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किसे विश्व की सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित किया है? तो अभी हाल में पाकिस्तान की नोबेल विजेता मलाला यूसुफजई को संयुक्त राष्ट्र ने विश्व की सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित किया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने एक बड़ी जल संरक्षण योजना जलामृता शुरू की है? तो देखिए, जलामृता योजना को कर्नाटक राज्य ने शुरू की है। अगला प्रश्न है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए, पंद्रहवां वित्त आयोग जो है, पंद्रहवां वित्त आयोग जो है एक अप्रैल 2020 से स्टार्ट होगा और 31 मार्च 2020 तक चलेगा। तो इसके अध्यक्ष जो हैं कौन है? एन के सिंह है, ठीक है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है और इनका पूरा नाम है, एन के सिंह का पूरा नाम है नंद किशोर सिंह। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने सूर्य का अध्ययन करने के लिए आदित्य एल वन नामक उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? तो सूर्य का अध्ययन करने के लिए आदित्य एल वन नामक उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो ने की है, ठीक है। आदित्य एल वन उपग्रह कौन लॉन्च करेगा? इसरो लॉन्च करेगा और इसको 2020 में लॉन्च करेगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में रबंग पुल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अभी हाल में रबंग पुल का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो सॉरी ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य ने शुरू की है? सिक्किम राज्य ने शुरू की है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में किस देश के तेज गेंदबाज पीटर सीडल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो पीटर सीडल जो है ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के हैं ये, और इन्होंने अभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, 30 दिसंबर 2019 को भारत का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत का पहला chief of defence staff general Bipin Rawat को नियुक्त किया गया है। इनकी नियुक्ति 31 दिसंबर से प्रभावित होगी। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का पद पहले नहीं था, भारत में इस पद का सृजन अभी पहली बार किया गया है। ये रक्षा मंत्री के प्रमुख सलाहकार का पद होगा और फोर स्टार पद होगा। जनरल बिपिन रावत थल सेना प्रमुख थे और ये अभी 31 दिसंबर को थल सेना प्रमुख से रिटायर हो गए और अब इन्हें देश का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल में किस महिला अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया है? आंसर है Christina Koch. Christina Koch NASA की वैज्ञानिक हैं और अभी इन्होंने पेगी विस्टन का रिकॉर्ड तोड़कर अंतरिक्ष में सबसे अधिक दिनों तक रहने का महिला अंतरिक्ष यात्री का रिकॉर्ड बनाया है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2019 में तेज गेंदबाज वर्नोन फिलेंडर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है, वे किस देश से संबंधित हैं? तो वे दक्षिण अफ्रीका से संबंधित हैं। ठीक है, वर्नोन फिलेंडर दक्षिण अफ्रीका के तेज गेंदबाज हैं और अभी दिसंबर में इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। अगला प्रश्न है, किसने 25 दिसंबर 2019 को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पंचानवेवीं जयंती के अवसर पर अटल भूजल योजना की शुरुआत की है? तो देखिए 25 दिसंबर 2019 को अटल भूजल योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है। इस योजना के जरिए भूजल का प्रबंधन किया जाएगा तथा प्रत्येक घर तक पानी के पीने के स्वच्छ पानी को पहुंचाने की योजना पर काम होगा। अटल भूजल योजना के तहत साल 2024 तक साल 2024 तक हर घर में पीने का पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला प्रश्न है, पुस्तक lessons life taught me unknowingly किसकी आत्मकथा है? तो यह जो पुस्तक है lessons life taught me unknowingly, यह पुस्तक अनुपम खेर की आत्मकथा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस ऐप को व्यक्तिगत श्रेणी में गूगल बेस्ट ऐप 2019 का अवार्ड मिला है? तो व्यक्तिगत श्रेणी में गूगल बेस्ट ऐप 2019 का अवार्ड शिल्पा शेट्टी ऐप को मिला है। यह ऐप शिल्पा शेट्टी का एक फिटनेस ऐप है जिसे पर्सनल ग्रोथ कैटेगरी में 2019 के गूगल प्ले बेस्ट का अवार्ड मिला है। ठीक है, अगला प्रश्न है, गोवा में 5.1 किलोमीटर लंबे फोर लेन के ब्रिज अटल सेतु को किस नदी पर बनाया गया है? तो देखिए गोवा में 5.1 किलोमीटर लंबे फोर लेन के ब्रिज अटल सेतु को मांडवी नदी पर बनाया गया है। ठीक है, मांडवी नदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न है, 26 नवंबर 2019 को मनाया गया संविधान दिवस, सॉरी 26 नवंबर 2019 को मनाया गया है संविधान दिवस, भारतीय संविधान की कौन सी वर्षगांठ है? तो देखिए 26 नवंबर 2019 को भारतीय संविधान दिवस मनाया गया है, यह भारतीय संविधान की सत्तरवीं वर्षगांठ था। अगला प्रश्न है, अगस्त 2019 में विश्व की प्रथम अल्ट्रा फास्ट हाइपरलूप परियोजना भारत के किस राज्य को प्रदान की गई है? आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा गांव भारत का पहला सौर रसो, रसोई वाला गांव बना है? तो मध्य प्रदेश का बांचा गांव जो है भारत का पहला सौर रसोई गांव बन गया है। बांचा गांव मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में स्थित है। इस गांव में 75 घर हैं और इन सभी घरों में भोजन बनाने के लिए सौर ऊर्जा से चला चलने वाले चूल्हे उपयोग किए जाते हैं।
अगला प्रश्न है, सिरसी सुपारी पहली सिरसी सुपारी सिरसी सुपारी पहली एरिका नट है जिसे भौगोलिक संकेतक जीआई टैग प्राप्त हुआ है। यह सुपारी किस राज्य में उगाई जाती है? तो सिरसी सुपारी जो है जिसे जीआई टैग प्राप्त हुआ है, यह सुपारी कर्नाटक राज्य में उगाई जाती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में पुरुष ओडीआई की पहली महिला रेफरी कौन बनी है? तो अभी हाल ही में पुरुष ओडीआई की पहली महिला रेफरी बनी है जीएस लक्ष्मी, ठीक है। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में वैज्ञानिकों ने फिलीपींस में आदि मानव की नई प्रजाति खोजी है जिसका नाम क्या रखा गया है? तो इस आदि मानव की नई प्रजाति का नाम होमो लुजोनेसिस रखा गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे जनवरी से दिसंबर 2019 तक के top 300 प्लस क्वेश्चन। इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो वहाँ से आप इस वीडियो का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे Like तथा Share जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.